Thor the Dark World Hindi में। कुछ लोगों का मानना है कि ब्रह्मांड से पहले कुछ नहीं था। पर वो गलत है। ब्रह्मांड से पहले अंधेरा था और वो आज भी कायम है।
तुम्हारी मौत आ चुकी है।
हमने वादा किया था कि हम वापस आएँगे।
वो सब मेरे सामने शहीद हुए।
सबको समझाता हूँ, जो हुआ उसे भूल जाओ।
अब क्या होगा?
कस के पकड़ो।
रुको, क्या?
तुम्हें पिछली बार देखा तब से बहुत कुछ हो चुका है। मेरा हथौड़ा टूट गया, जैसे कल की बात है, जख्म अब भी ताजा है।
हम अलग अलग दुनिया से हैं। उन्हें अलग रखने की ज़रूर कोई वजह रही होगी।
मेरा पुराना प्यार।
हम कितने साल बाद मिले? तीन, चार साल?
आठ साल, सात महीने और छह दिन पर गिन कौन रहा है।
अगर हमने कुछ नहीं किया तो वो हमें बर्बाद कर देंगे।
और फिर मैं खुद को ढूँढने निकल पड़ा और फिर मिला तुमसे।
पूछो खुद से, अपने आदर्शों के लिए तुम क्या कुर्बानी दोगे?
ये क्या इमोशनल हो गए?
वाह, बकवास।
कोई मजबूरी होगी जो तुम हमसे मदद मांगने आए।
लड़की में दम है।
याद रखना, अगर तुमने हमसे धोखा किया तो तुम्हें मार देंगे। तो कब शुरू करना है?
इन स्वार्थी देवताओं को अपने सिवा किसी की नहीं पड़ी।
Thor The Dark World 2013 में बनी एक अमेरिकी सुपर हीरो फ़िल्म है, जो मार्वल कॉमिक्स किरदार थॉर पर आधारित है।
जिसे मार्वल स्टूडियोज द्वारा उत्पादित किया गया है और Walt Disney Studios Motion Pictures द्वारा वितरित किया गया है। यह 2011 में आई थॉर फ़िल्म की अगली कड़ी है और मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स में आठवीं फ़िल्म है। इस फ़िल्म को एलन टेलर द्वारा निर्देशित किया गया था, जिसमें क्रिस्टोफर योस्ट ने पटकथा तैयार की और क्रिस्टोफर मार्क्स और स्टीफन मैकफली की लेखन टीम थी। इसमें क्रिस हेमवर्थ को थॉर के रूप में दर्शाया गया था। क्रिस के साथ इस फ़िल्म में Natalie Portman, Tom Hiddleston, Anthony Hopkins, Stellan Skarsgard, Idris Elba, Christopher Eccleston, Adewale Akinnuoye Agbaje, Kat Dennings, Ray Stevens, Zachary Levi, Tadanobu Asano, Jaimie Alexander और रेनो रूसे थे। Thor The Dark World में थार लोकी के साथ मिलकर डार्क एल्बम्स से ब्रह्मांड के नौ क्षेत्रों को बचाने के लिए लड़ता है। मैलेकिथ, जो ब्रह्मांड को अंधेरे में डुबकी लगाने का इरादा रखता है, डार्क एबल्स का नेतृत्व करता है। इस फ़िल्म को निर्देशित किया था एलन टेलर ने। इसके निर्माता थे केविन फाइगी। ये पटकथा थी क्रिस्टोफर योस्ट, क्रिस्टोफर मार्क्स और स्टीफन मैकफीली की। ये कहानी थी डॉन पैटन, जो कि लेखक हैं उनकी। यह आधारित है थॉर स्टैनली के द्वारा। इसमें अभिनेता थे जो हम आपको पहले ही बता चुके हैं। इसमें म्यूजिक दिया था ब्रायन टाइलर ने। इसका स्टूडियो था मार्वल स्टूडियो। इसके वितरक थे Walt Disney Studios Motion Pictures. ये रिलीज हुई थी अक्टूबर बाईस दो हज़ार तेरह में और नवंबर आठ दो हज़ार तेरह में अमेरिका में रिलीज हुई थी। इस यह फिल्म 112 मिनट लंबी है। ये भारत ये संयुक्त राज्य अमेरिका में रिलीज हुई थी, अंग्रेजी भाषा में रिलीज हुई थी। इस फिल्म की लागत 170 से दो सौ बहत्तर मिलियन, इसका कुल कारोबार 644.6 मिलियन बताई गई है और इसका कुल कारोबार 644.6 मिलियन बताई गई है। थार फिल्म का विकास डार्क वर्ल्ड अप्रैल 2011 में शुरू हुई थी, जब निर्माता केविन फेज ने क्रॉसओवर फ़िल्म द एवेंजर्स का पालन करने के लिए एक अनुक्रम की योजना की घोषणा की। जुलाई 2011 में थार के निर्देशक केनेथ ब्रनाघ ने परियोजना से अपना नाम वापस ले लिया। जनवरी 2012 में टेलर को निर्देशक बनाने से पहले ब्रायन किर्क और पेटी जेनकिंस को फ़िल्म निर्देशित करने के लिए सोचा गया था। अगस्त 2012 में एक्लेस्टन, डेनिक्स और अकिन्वे अग्जाबे को सहायक कलाकार कास्ट किया गया। प्रिंसिपल फोटोग्राफी सितंबर 2012 में सरे इंग्लैंड में आइसलैंड और लंदन में जारी होने वाली फिल्मांकन के साथ दिसंबर 2012 में शुरू होने से पहले शुरू हुई थी। Thor The Dark World को पोस्ट प्रोडक्शन में थ्री डी में परिवर्तित कर दिया गया था। Thor The Dark World का प्रीमियर 22 अक्टूबर 2013 को लंदन में ओडेन लीसेस्टर स्क्वायर में किया गया था और संयुक्त राज्य अमेरिका में 8 नवंबर 2013 को रिलीज हुई थी। कई समीक्षकों ने इसे अपने दृश्य प्रभाव और प्रदर्शन, विशेष रूप से हेम्सवर्थ और हिडलस्टन के लिए सराहना की, लेकिन इसकी कहानी, खलनायक और पेसिंग की आलोचना की। कई समीक्षकों ने इसे एमसीयू की सबसे कमज़ोर फ़िल्म घोषित कर दिया। यह फ़िल्म एक व्यावसायिक सफलता थी, जिसने दुनिया भर में 644 मिलियन से अधिक की कमाई की और इसे 2013 की दसवीं सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फ़िल्म बना दिया। इस कड़ी की तीसरी फ़िल्म थॉर रैग्नारॉक को 3 नवंबर 2017 को रिलीज़ किया गया था। कल्पों पहले ओडिन के पिता बोर डार्क एल्फ मलेकिथ के साथ संघर्ष करते हैं, जो ब्रह्मांड के नौ क्षेत्रों पर एथर के नाम से जाने वाले हथियार को उजागर करना चाहते थे। मलकित की सेनाओं पर विजय प्राप्त करने के बाद कुर्सेट नामक बड़े योद्धाओं सहित स्वार्टलफैहा के घर की दुनिया में बोर एक पत्थर के स्तंभ के भीतर एथर की रक्षा करता है। बोर के लिए अज्ञात मलेकित के साथ साथ उनके लेफ्टिनेंट अलीग्रीम और डार्क एल्फ के कुछ मुट्ठी निलंबित एनिमेशन में भाग गए। एमसीयू यानी मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स के अंतर्गत आने वाली सुपर हीरोज की फ़िल्म सीरीज़ दुनिया की सबसे सफलतम फ़िल्म सीरीज़ है, जिसकी हर फ़िल्म में शामिल सुपर हीरोज मेल हो या फीमेल सभी का कैरेक्टर एक से बढ़कर एक है। इसकी शुरुआत हुई थी साल 2008 में आई फ़िल्म आयरन मैन से। निर्माताओं ने इस सीरीज़ के तेईस फ़िल्मों से में सभी सुपर हीरोज को एक बेहतरीन कहानी देकर एक कड़ी में जोड़ा है। इस सीरीज़ की हर एक फ़िल्म में कुछ रोचक बातें हैं और हम इस आज की वीडियो में इससे जुड़े कुछ अनजाने तथ्यों के बारे में चर्चा करेंगे। अगर आप मार्वल के प्रशंसक हैं तो आपको पता होगा कि इसके फ़िल्मों की श्रृंखला कितनी अद्भुत है। इसके हर फ़िल्म में हर एक सुपर हीरो की अपनी कहानी है, जिन्हें तेरह वर्षों में बनाया गया है और एक एक कर दर्शकों के बीच लाया गया है। अंत में सभी फ़िल्मों को एक कड़ी में जोड़कर एक फ़िल्म एवेंजर्स एंड गेम से निष्कर्ष निकाला गया है। फ़िल्मों की इस श्रृंखला में जितने भी सुपर हीरो शामिल हैं, उन्हें ही एवेंजर्स नाम दिया गया है। उन्हीं एवेंजर्स से जुड़ी फ़िल्म के दृश्यों या रिलीजिंग या शूटिंग के दौरान कुछ रोचक और अजनबी बातें हैं, जिन्हें हम आज आपके साथ साझा करेंगे। मार्वल कॉमिक के महान लेखक स्टैन ली ने भूतकाल में अपने कई संघर्षों के बाद आयरन मैन को लॉन्च करने में सफलता पाई थी। आयरन मैन जो कि बाद में इस फ़िल्म रिलीज़ का सबसे स्मार्ट और दर्शकों का सबसे चहेता सुपर हीरो बनकर उभरा। इससे पहले पिछले कई दशकों में आयरन मैन और अन्य सुपर हीरोज़ पर कई फ़िल्में व सीरीज़ बन चुकी थी, लेकिन स्पाइडर मैन की फ़िल्म सीरीज़ के अलावा सभी फ़िल्मों को दर्शकों द्वारा नकारा जा चुका था। द अवेंजर्स पहली सफलतम फ़िल्म जिसने बिलियन में कदम रखा। The Avengers Marvel Cinematic Universe की पहली फ़िल्म थी जिसने दुनिया भर के सिनेमाघरों में एक बिलियन डॉलर से भी अधिक कमाई की थी। यह एक ऐसी फ़िल्म थी जिसने सुपर हीरो फ़िल्मों को एक नया आयाम दिया था। फ़िल्म की कहानी, एक्शन सीन, वीएफएक्स।
और कई सुपर हीरोज को एक साथ जुड़ना दर्शकों के लिए काफ़ी नया और रोमांचकारी साबित हुआ और इसे खूब पसंद किया गया था। मार्वल ने द एवेंजर्स में किया था रियल सुपर हीरो का उपयोग। मार्वल ने द एवेंजर्स में किया था रियल सुपर हीरो का उपयोग। जी हाँ, द एवेंजर्स फ़िल्म में असली सुपर हीरो का इस्तेमाल किया गया था, लेकिन वे कोई बिजली, आग या काल्पनिक शक्ति पैदा करने वाले नहीं, बल्कि वास्तविक दुनिया के बहादुर पुलिसकर्मी थे। फ़िल्म के एक दृश्य में जब न्यूयॉर्क शहर में एवेंजर्स का सामना उनके दुश्मनों से होता है, तब निर्देशकों ने उनकी मदद करने के लिए ओहियो राज्य से तीन सौ इक्यानवेवीं सैन्य पुलिस बल बटालियन के वास्तविक सदस्यों को शामिल किया था। हॉकआई कैरेक्टर की गंभीरता। मार्वल के अंतर्गत हॉकआई एजेंट क्लिंट बार्टन की भूमिका निभाने वाले अभिनेता जेरेमी रेनर ने इस कैरेक्टर को बहुत गंभीरता से लिया। उन्होंने स्पष्ट रूप से तीरंदाजी सीखी थी, इसलिए उनके अभिनय में खलनायकों पर चलने वाला तीर किसी पेशेवर से कम नहीं लगा। हल्क के चरित्र के लिए पहली पसंद था कोई और। वैसे तो 2018 में आई फ़िल्म द इनक्रेडिबल हल्क में ब्रूस बैनर द हल्क की भूमिका एडवर्ड नॉर्टन ने निभाई थी, जिन उनकी इसी प्रसिद्धि के कारण वह मार्वल की पहली पसंद थे। वही बात करें द इनक्रेडिबल हल्क के निर्देशक लुई लेट्रियल के अनुसार तो हल्क के किरदार में अभिनेता मार्क रफेलो ही बहुत पहले से फिट आते थे और बाद में चलकर ऐसा ही हुआ। ब्रूस बैनर हल्क की भूमिका में द एवेंजर्स और आगे की फ़िल्म के लिए मार्क ने नॉर्टन को रिप्लेस किया। देखा जाए तो हल्क की भूमिका में मार्क ने एक अलग ही छाप छोड़ी है। हल्क की भूमिका के लिए मार्क को मिली हॉलीवुड के सुपरस्टार आर डी जे से प्रोत्साहना। साल 2012 में जब द एवेंजर्स में ब्रूस बैनर द हल्क की भूमिका निभाने के लिए मार्क रफेलो को चुना गया, तब वह एक सुपर हीरो के रूप में किसी बड़ी बजट की फ़िल्म में अभिनय करने के लिए असहज महसूस कर रहे थे। उस समय हॉलीवुड के सुपरस्टार आर डी जे यानी रॉबर्ट डाउनी जूनियर ने उन्हें अभिनय करने के लिए प्रोत्साहित किया, क्योंकि वह मार्क के सबसे अच्छे दोस्त थे और खुद ही सुपर हीरो आयरन मैन की भूमिका निभा रहे थे। आयरन ने अपने दोस्त के लिए लिखा था कि Ruffalo let's go, let's do this. Spiderman के नाम में हाइफन का उपयोग। राइटर स्टैन ली ने स्पाइडरमैन के नाम में हाइफोन लगाया। ऐसा इसलिए किया गया क्योंकि और क्योंकि सुपरमैन और स्पाइडरमैन दोनों ही एक जैसे नाम बन जाते हैं, जो पहली बार तेज नज़र में पढ़ने पर दर्शकों के लिए संशय पैदा कर सकते हैं। जर्मनी के कुछ छोटे थिएटर्स में हुआ था एवेंजर्स राज ऑफ अल्ट्रॉन का विरोध। साल 2014 में जब film Avengers Age of Ultron दुनिया भर में रिलीज हुई, तब जर्मनी के कुछ शहरों में थिएटर्स में इसका विरोध हुआ। ऐसा इसलिए हुआ था क्योंकि डिज्नी बॉक्स ऑफिस पर टिकटों की बिक्री का तिरपन प्रतिशत मुनाफा चाहता था, जो कि पारंपरिक 47.7 प्रतिशत की तुलना में अधिक था। हालाँकि यह संख्या में बहुत बड़ा अंतर नहीं लग सक, लग सकता, लेकिन जर्मनी के कुछ छोटे थिएटर्स के लिए कमाई में एक बड़ा अंतर ज़रूर था, इसलिए उस समय उन्होंने इस फ़िल्म को स्क्रीन नहीं दिया। बोर होने से बचने के लिए सितारों ने खेला बोगल। फ़िल्म की शूटिंग के समय लगता है जैसे कि किसी दृश्य को दिखाने के लिए सेट व लाइटिंग में समायोजन करना और उसके बाद दूसरे दृश्य के लिए दूसरा सेट व लाइटिंग। ऐसे में एवेंजर्स के सितारों को देर तक नए शॉट के लिए इंतज़ार करना पड़ता था। इस दौरान कैप्टन अमेरिका स्टीव रॉजर्स की भूमिका निभाने वाले अभिनेता क्रिस इवांस ने बताया कि उन्होंने खुद को उबने से रोकने के लिए और भी अन्य कलाकारों, जो कि उनके दोस्त भी थे, के साथ बोगल गेम खूब खेला है। द एवेंजर्स फ़िल्म को अंतरिक्ष में दिखाया गया। अंतरिक्ष जहाँ कई सितारे चमकते हैं, वहीं कुछ चुनिंदा दर्शकों ने द एवेंजर्स की स्क्रीनिंग के दौरान धरती के सितारों को देखा और वे दर्शक थे अंतरिक्ष यात्री। अंतरिक्ष में ह्यूस्टन में नासा के मिशन कंट्रोल में पृथ्वी की परिक्रमा करने वाले अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन को द एवेंजर्स फ़िल्म की एक डिजिटल प्रति भेजी। उस समय आईएसएस में मौजूद अंतरिक्ष यात्रियों को इस फ़िल्म को देखने का दुर्लभ अवसर मिला था। बताते चले कि द एवेंजर्स फ़िल्म के कुछ हिस्सों को नासा में भी फिल्माया गया था और शायद यही कारण था कि इस फ़िल्म को अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन में भी दिखाया गया है। स्कॉटलेस बीच और क्विकसिल्वर की उत्पत्ति को बदला गया था। कॉमिक किताबों में स्कॉटलेस चा और क्विकसिल्वर ने एक्स-मेन के कैरेक्टर मैग्नेटो को उनकी खलनायकी में सहायता की थी, लेकिन फ़िल्म स्टूडियो के कुछ अधिकारों के कारण एक्स-मेन अन्य मार्वल संस्थाओं से अलग हो गए। इस कारण से एवेंजर्स एज ऑफ़ अल्ट्रॉन के निर्माता टीम ने वांडा मैक्सिमम, वाडला मैक्सिमम और स्कॉटलेस और पिएत्रो मैक्सिमॉफ क्विकसिल्वर को एक अलग मूल कहानी दी थी। इस फ़िल्म में वांडा स्कॉटलेस एस की भूमिका में एलिजाबेथ ओल्सेन और पिएत्रो क्विकसिल्वर की भूमिका में आरोन टेलर जॉनसन नज़र आए हैं। कैप्टन अमेरिका सिविल वार के दौरान क्रिस इवांस हुए थे चोटिल। Film Captain America Civil War के सह निर्देशक जो रूसो ने बताया था कि फ़िल्म का सबसे शक्तिशाली शॉट था स्टीव रॉजर्स का अपने हाथों से एक हेलीकॉप्टर को उड़ान भरने से रोकना। इस शॉट को फ़िल्म के पहले टीजर ट्रेलर में भी दिखाया गया था। इस सीन को शूट करने से पहले क्रिस इवांस ने शारीरिक शारीरिक रूप से चरित्र को वास्तविक रूप देने के लिए जिम में बहुत मेहनत की थी। बाद में फ़िल्म का यह दृश्य काफ़ी शानदार साबित हुआ था, लेकिन क्रिस ने शूटिंग के समय इसे फिल्माते हुए अपनी बांह में मांसपेशियों को घायल कर लिया था।
ब्लैक पैंथर का नाम बाद में चुना गया। मार्वल ने ब्लैक पैंथर का नाम सबसे पहले ब्लैक लेपर्ड रखना चाहा था, लेकिन इसका संदर्भ एक राजनीतिक पार्टी से होने के कारण यह नाम बदल दिया गया। एमसीयू के अंतर्गत ब्लैक पैंथर की भूमिका निभाने वाले अभिनेता चैडविक बोजमैन की साल 2020 में कैंसर के कारण मृत्यु हो चुकी है, इसलिए निर्माताओं ने ब्लैक पैंथर को एक नया रूप दिया, जिसे फ़िल्म ब्लैक पैंथर के sequel Black Panther Wakanda Forever में देखा जा सकेगा, जो कि 11 नवंबर 2022 को रिलीज़ हो रही है। एवेंजर्स इन्फिनिटी वार में एक पुराने विलन की वापसी। Captain America the First Avengers में मुख्य विलन रेड स्कल को आखिरी बार इसी फ़िल्म में देखा गया था और इसकी उपस्थिति तब तक एक रहस्य बन बन रही जब तक कि बनी रही जब तक कि इसे सिनेमाघरों में फ़िल्म एवेंजर्स इन्फिनिटी वार में नहीं दिखाया गया था। एवेंजर्स इन्फिनिटी वार यूट्यूब पर सबसे ज़्यादा देखा जाने वाला हॉलीवुड मूवी ट्रेलर। यूट्यूब पर लॉन्च होने वाली फ़िल्म के ट्रेलर में एवेंजर्स इन्फिनिटी वार का ट्रेलर सबसे लोकप्रिय ट्रेलर बना हुआ है। यूट्यूब पर अब तक इससे 250 मिलियन से भी अधिक बार देखा जा चुका है। स्क्रिप्ट में न होते हुए भी एक डायलॉग बन गया मजाकिया। फ़िल्म एवेंजर्स इन्फिनिटी वार में एक दृश्य के दौरान टाइटन ग्रह पर कुछ सुपर हीरोज आपस में लड़ते हुए दिखाई देते हैं, जिसमें आयरन मैन, स्टार लॉर्ड और ड्रैक्स भी शामिल हैं। उसी दौरान तीनों में एक संवाद होता है, जिसमें स्टार लॉर्ड पूछता है कि गमोरा कहाँ है। इस पर आयरन मैन कहता है, कौन है गमोरा। मज़े की बात तब होती है जब ड्रैक्स कहता है कि क्यों है गमोरा। एक खुलासे में पता चलता है कि ड्रैक्स का डायलॉग तो फ़िल्म के स्क्रिप्ट में था ही नहीं, लेकिन ड्रैक्स ने इस अंदाज ने दृश्यों को और भी मजाकिया बना दिया, जिस कारण निर्माताओं ने इसे फ़िल्म में शामिल कर लिया था। एवेंजर्स एंडगेम बॉक्स ऑफ़िस पर पहले वीकेंड में एक अरब डॉलर की कमाई करने वाली पहली फ़िल्म बनी। दुनिया भर में एवेंजर्स के प्रशंसकों की भारी संख्या के चलते एवेंजर्स फ्रेंचाइजी के अंतर्गत तीन फ़िल्मों ने अलग अलग एक अरब डॉलर से भी अधिक कमाई की थी, जो कि किसी मील के पत्थर से कम नहीं थी। लेकिन जब फ़िल्म के चौथे सीक्वल एवेंजर्स एंडगेम को लॉन्च किया गया, तब इस फ़िल्म ने महज पाँच दिनों के भीतर एंडगेम ने 1.2 अरब डॉलर की कमाई कर ली थी। आज एंडगेम दुनिया भर की दूसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली फ़िल्म बन चुकी है, जो कि जेम्स कैमरन के अवतार फ़िल्म के बाद आती है। इसके साथ ही एवेंजर्स एंडगेम मार्वल की सबसे लंबी फ़िल्म है, जिसकी रनिंग टाइम एक सौ इक्यासी मिनट है। एवांजलिन लिली और पॉल रड ने एक साथ की मार्वल के दो फ़िल्मों की शूटिंग। मार्वल का रिलीज़ शेड्यूल विस्तृत है, जिसमें कई बार एक ही समय के कई प्रोजेक्ट्स को फिल्माना पड़ता है, इसलिए कई मुख्य पात्रों को स्टोरी लाइन जोड़ते हुए सभी फ़िल्मों के बीच निरंतरता बनाए रखना पड़ता है। चूँकि film Ant Man and the Wasp और एवेंजर्स एंडगेम रिलीज़ होने के लिए एक ही लाइन अप में थे, इसलिए दोनों फ़िल्मों की शूटिंग एक ही समय में होना स्वाभाविक था। इस बीच फ़िल्म के दो सुपर हीरो कैरेक्टर एंटमैन और द वास्प की भूमिका निभाने वाले कलाकारों एवांजलिन लिली और पॉल रड को अक्सर दोनों फ़िल्मों की शूटिंग के लिए उपस्थित रहना पड़ता था, जो कि उनके लिए वाकई में सबसे व्यस्त दौर था। आइए जानते हैं Thor The Dark World की कहानी के बारे में। इसकी कहानी की शुरुआत युगों पहले ओडिन के पिता बोर, डार्क एल्फ मलेकित के साथ संघर्ष करते हुए होती है, जो नौ लोकों पर एथर के नाम से जाना जाने वाला एक हथियार खोलना चाहता है। मलेकित की सेनाओं पर विजय प्राप्त करने के बाद कुर्सेद नामक संवर्धित योद्धाओं सहित स्वार्टलाइफहाइम के अपने घर की दुनिया पर बोर एक पत्थर के स्तंभ के भीतर एथर की सुरक्षा करता है। बोर के लिए अज्ञात मलेखित उनके लेफ्टिनेंट अलग्रिम और मुट्ठी भर डार्क एल्वेस निलंबित एनिमेशन में भाग जाते हैं। वर्तमान में अक्सार्ड में लोकी पृथ्वी पर अपने युद्ध अपराधों के लिए कैद है। इस बीच थॉर योद्धाओं फ्रेडल, वोल्स्टैग और सिप के साथ अपने कॉमरेड होगुन के घर वानाहीम पर लुटेरों को पीछे हटाता है। बिफ्रोस्ट के पुनर्निर्माण के बाद नौ स्थानों को शांत करने के लिए युद्ध में यह अंतिम लड़ाई है। दो साल पहले नष्ट किए गए रेनबो ब्रिज, जो दो साल पहले नष्ट हो गए थे, अगस्टियन जल्द ही सीखते हैं कि अपसरण एक दुर्लभ संरेखण नौ लोकों में से आसन्न है। जैसे जैसे घटना नज़दीक आती है, दुनिया को जोड़ने वाले पोर्टल यादृच्छिक रूप से प्रकट होते हैं। लंदन में एस्ट्रोफिजिस्ट डॉक्टर जेन फोस्टर और उनके इंटर्न डार्सी लेविस एक परित्यक्त कारखाने की यात्रा करते हैं, जहां ऐसे पोर्टल दिखाई दिए हैं जो उनके चारों ओर भौतिकी के नियमों को बाधित करते हैं। समूह से अलग होकर फोस्टर को दूसरी दुनिया में भेज दिया जाता है, जहां हेमडाल की निकट देखने वाली दृष्टि से परे एक वह एथर को अवशोषित करती है। हेमडाल थोर को सचेत करता है, उसे पृथ्वी पर ले जाता है। जब थोर को फोस्टर मिल जाता है तो वह अनजाने में एक अलौकिक शक्ति छोड़ छोड़ती है और थोर उसके साथ अक्सार्ड लौट जाता है। ओडिन एथर को पहचानते हुए चेतावनी देता है कि एथर न केवल फोस्टर को मार डालेगा, बल्कि इसकी वापसी एक विनाशकारी भविष्यवाणी की शुरुआत करती है। मलेकित एथर की रिहाई से जागा अक्सार्ड पर हमला करता है। लड़ाई के दौरान मलेखित और अलग्रिम पोस्टर की खोज करते हैं, यह महसूस करते हुए कि उसमें एथर है। थोर की मां फ्रिगा को फोस्टर की रक्षा करते हुए घातक रूप से छुरा घोंपा गया है और मलेकित और एलिग्रिम को फोस्टर के बिना भागने के लिए मजबूर किया जाता है। ओडिन के अक्सार्ड को न छेड़ने न छोड़ने के आदेशों के बावजूद थोर अनिच्छा से लोकी की मदद लेता है, जो शॉर्ट लाइफ के एक गुप्त पोर्टल के बारे में जानता है, जहां वो अक्सार्ड से दूर मलेकित को लुभाने और सामना करने के लिए फोस्टर का उपयोग करेंगे। बदले में थोर ने अपनी मां की हत्या के लिए लोकी से मलेकित से बदला लेने का वादा किया। वोल्सटैग और सिर्फ़ अगास्टियन सैनिकों को रोक रहे हैं और फ्रेडल उनके भागने में मदद कर रहे हैं। थोर, लोकी और फोस्टर हेड स्टॉटलाइम के लिए वहां लोकी मलेखित को पोस्टर से एथर को बाहर निकालने के लिए चकमा देता है, लेकिन उजागर पदार्थ को नष्ट करने का थोर का प्रयास विफल हो जाता है।
मले मालेखित एथर के साथ विलीन हो जाता है और अपने जहाज़ में छोड़ देता है, क्योंकि अल्ग्रिम को मारते समय लोकी को सूली पर चढ़ा दिया जाता है। थोर लोकी को अपनी बाहों में झुलाते हुए उसके पिता को उनके बलिदान के बारे में बताने का वादा करता है। बाद में थॉर और फोस्टर ने पास की एक गुफा में एक और पोर्टल की खोज की और लंदन में लुईस और फोस्टर के संरक्षक डॉक्टर एरिक सेल्विग के साथ पुनर्निर्माण किया, जो पृथ्वी पर लोकी के हमले के, के दौरान हुए मानसिक आघात के कारण संक्षिप्त रूप से संस्थागत थे। वे सीखते हैं कि मलेखित ने ग्रीनविच में कन्वर्स के केंद्र में एथर को हटाकर डार्क एल्वेस के प्रभुत्व को बहाल करने की योजना बनाई है। थोर मलेखित को विभिन्न पोर्टलों और कई दुनियाओं के माध्यम से तब तक लड़ता है जब तक कि एक पोर्टल उन्हें अलग नहीं कर देता। मलेखित को पृथ्वी पर निर्विरोध छोड़ देता है। थोर अपने नॉर्स साथियों की मदद करने के लिए समय पर लौटता है। मलेखित को स्वार्टलाइफ के ले जाने के लिए अपने वैज्ञानिक उपकरणों का उपयोग करता है, जहां उसे अपने ही क्षतिग्रस्त जहाज से कुचल दिया जाता है। थोर असगार्ड लौटता है, जहां वह सिंहासन लेने के लिए ओडिन के प्रस्ताव को स्वीकार करता है और उसे लोकी के बलिदान के बारे में बताता है। जैसे ही वह निकलता है, ओडिन लोकी में बदल जाता है, जो जीवित है और ओडिन का प्रतिरूपण कर रहा है। एक मिड क्रेडिट दृश्य में वेल्स स्टैग और सिफ कलेक्टर के पास जाते हैं और एथर को उसकी देखभाल के लिए सौंपते हैं, यह टिप्पणी करते हुए कि असगार्ड में पहले से ही टेसरैक्ट के साथ दो इन्फिनिटी स्टोन्स को एक साथ पास रखना नासमझी होगी। जैसे ही वे चले जाते हैं, कलेक्टर अन्य पांच पत्थरों को हासिल करने की अपनी इच्छा बताता है। क्रेडिट के बाद के दृश्य में फोस्टर और थोर पृथ्वी पर फिर से मिलते हैं, जबकि लंदन में कहीं जोतुनहेम से एक ठंडा राक्षस गलती से अंतिम लड़ाई के दौरान पृथ्वी पर ले जाया जाता है, जो कि अभी भी आपे से बाहर है। थॉर 2011 की रिलीज से पहले अप्रैल 2011 में मार्वल स्टूडियोज के अध्यक्ष केविन फीगे ने कहा कि द एवेंजर्स जो कि 2012 में आई थी के बाद थॉर एक नए साहसिक कार्य में निकल निकल जाएगा। टिप्पणियां कह रही थी कि यह मेरे लिए एक तरह की खबर है, जहां मैं उनसे क्या कहूंगा है यह है कि मैं रोमांचित हूं कि वे इतने अस्वस्थ हैं। मैं दर्शकों को यह बताने के लिए प्रतीक्षा करूंगा कि क्या कोई दूसरा होना चाहिए और फिर अगर यह एक अच्छी बातचीत है, हम सभी के लिए रोमांचकारी होगा। लेकिन मुझे यह मनाने के लिए आयरिश अंधविश्वासी रक्त मिला है कि थॉर दो होगा, लेकिन अगर मार्वल ऐसा कहता है तो मुझे लगता है कि यह सच होना चाहिए। फीज ने बाद में बताया कि सीक्वल की घोषणा करने से पहले मार्वल स्टूडियोज ने अनुमान लगाया होगा कि थॉर ने बॉक्स ऑफिस पर कितना अच्छा प्रदर्शन किया, लेकिन कहा, डॉन पाइने भाग दो के लिए कहानी के विचारों पर काम कर रहा है। हमारे पास केन के साथ आने वाले चर्चा के लिए कई विकल्प हैं वापस, लेकिन अभी फोकस पहले वाले पर है। डॉन धीरे धीरे लेकिन निश्चित रूप से इस बारे में सोच रहा है कि चरित्र को आगे कहां ले जाना है। क्या हम इतने भाग्यशाली हैं? जून 2011 में वॉल्ट डिज्नी स्टूडियोज ने 26 जुलाई 2013 को क्रिस हेमवर्थ के शीर्षक नायक के रूप में अपनी भूमिका को दोहराते हुए थोर सीक्वल के लिए रिलीज की तारीख निर्धारित की। यह भी बताया कि बर्नक निर्देशक के रूप में वापस नहीं आएँगे, लेकिन संभवतः एक उत्पादन क्षमता में शामिल होंगे। लॉस एंजिल्स टाइम्स ने बर्नक के प्रस्थान के कारणों के रूप में एक विशेष प्रभाव, भारी महाकाव्य के लिए आवश्यक लंबी प्रतिबद्धता और स्क्रिप्ट प्रक्रिया को तुरंत शुरू करने के दबाव का हवाला दिया। हालाँकि वह अगली कड़ी को निर्देशित करने के मौके से उत्साहित थे। बर्नक ने कहा, यह एक लंबा समय था और वे मेरे लिए सीधे दूसरे में वापस जाने के लिए बहुत तेज थे। यह एक सुखद अनुभव था और एक ऐसी फिल्म है जिस पर मुझे बहुत गर्व है। अगले दिन मार्वल ने अगली कड़ी की पटकथा लिखने के लिए पहली फिल्म के श्रेय लेखकों में से एक, पाइने को औपचारिक रूप से नियुक्त किया। अगस्त में, ब्रायन किर्क ने थोर सीक्वल को निर्देशित करने के लिए शुरुआती बातचीत की। गेम ऑफ थ्रोन्स सहित एबीसीओ और शोटाइम और बीबीसी के लिए टेलीविजन श्रृंखलाओं का निर्देशन करने के बाद किर्क पहली बार एक बड़े बजट की मोशन पिक्चर का निर्देशन किए थे। सितंबर 2011 में टॉम हिडलस्टन ने पुष्टि की कि वह सीक्वल में वापसी करेंगे, यह अनुमान लगाते हुए कि फिल्म में लोकी को अपने किए की जिम्मेदारी लेनी होगी। पैटी जेनकिंस, मॉन्स्टर के निर्देशक और एमसी के द किलिंग के पायलट एपिसोड ने बातचीत के दौरान पैदा हुए संविदात्मक अटकलों के कारण किर्क ने गुजर जाने के बाद किर्क के गुजर जाने के बाद फिल्म को निर्देशक निर्देशित करने के लिए मार्वल स्टूडियोज और डिज्नी के साथ शुरुआती बातचीत में प्रवेश किया। बाद के महीने में फीगे ने कहा कि अगली कड़ी थोर को सचमुच दूसरी दुनिया में ले जाएगी और मुख्य रूप से उस चरित्र की यात्रा होगी, उसकी और जेन फोस्टर की, और कैसे उसके पिता के साथ नया गतिशील काम कर रहा है, साथ ही साथ क्या द नाइट वर्ड्स के लिए व्यापक दांव है। तेरह अक्टूबर 2011 को मार्वल ने पुष्टि की कि जेनकिंस सीक्वल का निर्देशन करेंगे और नताली पोर्टमैन स्टार के रूप में वापसी करेंगे। डिज्नी ने फिल्म की रिलीज की तारीख भी 15 नवंबर 2013 कर दी। Thor The Dark World 2013 में बनी एक अमेरिकी सुपरहीरो फिल्म है जो मार्वल कॉमिक्स किरदार थॉर पर आधारित है, जिसे मार्वल स्टूडियोज द्वारा उत्पादित किया गया है और Walt Disney Studios Motion Pictures द्वारा वितरित किया गया है। यह 2011 में आई थॉर फिल्म की अगली कड़ी है और मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स में आठवीं फिल्म है। इस फिल्म को एलन टेलर द्वारा निर्देशित किया गया था, जिसमें क्रिस्टोफर योस्ट ने पटकथा तैयार की और क्रिस्टोफर मार्क्स और स्टीफन मैकफली की लेखन टीम थी। इसमें क्रिस हेमवर्थ को थॉर के रूप में दर्शाया गया था। क्रिस के साथ इस फिल्म में Natalie Portman, Tom Hiddleston, Anthony Hopkins, Stellan Skarsgard, Idris Elba, Christopher Eccleston, Adewale Akinnuoye Agbaje, Kat Dennings, Ray Stevens, Zachary Levi, तदानोबू असोने, जेमी अलेक्जेंडर और रेनो रूसे थे। Thor The Dark World में थार लोकी के साथ मिलकर डार्क एल्बम्स से ब्रह्मांड के नौ क्षेत्रों को बचाने के लिए लड़ता है। मैलेकिथ, जो ब्रह्मांड को अंधेरे में डुबकी लगाने का इरादा रखता है, डार्क एल्व्स का नेतृत्व करता है। इस फ़िल्म को निर्देशित किया था एलन टेलर ने। इसके निर्माता थे केविन फाइगी। ये पटकथा थी क्रिस्टोफर योस्ट, क्रिस्टोफर मार्क्स और स्टीफन मैकफीली की। ये कहानी थी डॉन पैटन, जो कि लेखक हैं उनकी। यह आधारित है थॉर स्टैनली के द्वारा। इसमें अभिनेता थे जो हम आपको पहले ही बता चुके हैं। इसमें म्यूजिक दिया था ब्रायन टाइलर ने। इसका स्टूडियो था मार्वल स्टूडियो। इसके वितरक थे Walt Disney Studios Motion Pictures. ये रिलीज हुई थी अक्टूबर बाईस दो हज़ार तेरह में और नवंबर आठ दो हज़ार तेरह में अमेरिका में रिलीज हुई थी। इस यह फिल्म 112 मिनट लंबी है। ये भारत ये संयुक्त राज्य अमेरिका में रिलीज हुई थी, अंग्रेजी भाषा में रिलीज हुई थी। इस फिल्म की लागत 170 से दो सौ बहत्तर मिलियन, इसका कुल कारोबार 644.6 मिलियन बताई गई है और इसका कुल कारोबार 644.6 मिलियन बताई गई है। थार फिल्म का विकास डार्क वर्ल्ड अप्रैल 2011 में शुरू हुई थी, जब निर्माता केविन फेज ने क्रॉसओवर फ़िल्म द एवेंजर्स का पालन करने के लिए एक अनुक्रम की योजना की घोषणा की। जुलाई 2011 में थार के निर्देशक केनेथ ब्रनाघ ने परियोजना से अपना नाम वापस ले लिया। जनवरी 2012 में टेलर को निर्देशक बनाने से पहले ब्रायन किर्क और पेटी जेनकिंस को फ़िल्म निर्देशित करने के लिए सोचा गया था। अगस्त 2012 में एक्लेस्टन डेनिक्स और अकिन्वे अग्जाबे को सहायक कलाकार कास्ट किया गया। प्रिंसिपल फोटोग्राफी सितंबर 2012 में सरे इंग्लैंड में आइसलैंड और लंदन में जारी होने वाली फिल्मांकन के साथ दिसंबर 2012 में शुरू होने से पहले शुरू हुई थी। Thor The Dark World को पोस्ट प्रोडक्शन में थ्री में परिवर्तित कर दिया गया था। Thor The Dark World का प्रीमियर 22 अक्टूबर 2013 को लंदन में ओडेन लीसेस्टर स्क्वायर में किया गया था और संयुक्त राज्य अमेरिका में 8 नवंबर 2013 को रिलीज हुई थी। कई समीक्षकों ने इसे अपने दृश्य प्रभाव और प्रदर्शन विशेष रूप से हेम्सवर्थ और हिडलस्टन के लिए सराहना की, लेकिन इसकी कहानी, खलनायक और पेसिंग की आलोचना की। कई समीक्षकों ने इसे एमसीयू की सबसे कमज़ोर फ़िल्म घोषित कर दिया। यह फ़िल्म एक व्यावसायिक सफलता थी, जिसने दुनिया भर में 644 मिलियन से अधिक की कमाई की और इसे 2013 की दसवीं सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फ़िल्म बना दिया। इस कड़ी की तीसरी फ़िल्म थॉर रैग्नारोक को 3 नवंबर 2017 को रिलीज़ किया गया था। कल्पों पहले ओडिन के पिता बोर डार्क एल्फ मैलेकिथ के साथ संघर्ष करते हैं, जो ब्रह्मांड के नौ क्षेत्रों पर एथर के नाम से जाने वाले हथियार को उजागर करना चाहते थे।
मलकित की सेनाओं पर विजय प्राप्त करने के बाद कुरसेट नामक बड़े योद्धाओं सहित स्वार्टल्फेहा के घर की दुनिया में बोर एक पत्थर के स्तंभ के भीतर एथर की रक्षा करता है। बोर के लिए अज्ञात मलेकित के साथ साथ उनके लेफ्टिनेंट अलीग्रीम और डार्क एल्फ के कुछ मुट्ठी निलंबित एनिमेशन में भाग गए। एमसीयू यानी मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स के अंतर्गत आने वाली सुपर हीरोज की फ़िल्म सीरीज़ दुनिया की सबसे सफलतम फ़िल्म सीरीज़ है, जिसकी हर फ़िल्म में शामिल सुपर हीरोज मेल हो या फीमेल सभी का कैरेक्टर एक से बढ़कर एक है। इसकी शुरुआत हुई थी साल 2008 में आई फ़िल्म आयरन मैन से। निर्माताओं ने इस सीरीज़ के तेईस फ़िल्मों से में सभी सुपर हीरोज को एक बेहतरीन कहानी देकर एक कड़ी में जोड़ा है। इस सीरीज़ की हर एक फ़िल्म में कुछ रोचक बातें हैं और हम इस आज की वीडियो में इससे जुड़े कुछ अनजाने तथ्यों के बारे में चर्चा करेंगे। अगर आप मार्वल के प्रशंसक हैं तो आपको पता होगा कि इसके फ़िल्मों की श्रृंखला कितनी अद्भुत है। इसके हर फ़िल्म में हर एक सुपर हीरो की अपनी कहानी है, जिन्हें तेरह वर्षों में बनाया गया है और एक एक कर दर्शकों के बीच लाया गया है। अंत में सभी फ़िल्मों को एक कड़ी में जोड़कर एक फ़िल्म एवेंजर्स एंड गेम से निष्कर्ष निकाला गया है। फ़िल्मों की इस श्रृंखला में जितने भी सुपर हीरो शामिल हैं, उन्हें ही एवेंजर्स नाम दिया गया है। उन्हीं एवेंजर्स से जुड़ी फ़िल्म के दृश्यों या रिलीजिंग या शूटिंग के दौरान कुछ रोचक और अजनबी बातें हैं, जिन्हें हम आज आपके साथ साझा करेंगे। मार्वल कॉमिक के महान लेखक स्टैन ली ने भूतकाल में अपने कई संघर्षों के बाद आयरन मैन को लॉन्च करने में सफलता पाई थी। आयरन मैन जो कि बाद में इस फ़िल्म रिलीज़ का सबसे स्मार्ट और दर्शकों का सबसे चहेता सुपर हीरो बनकर उभरा। इससे पहले पिछले कई दशकों में आयरन मैन और अन्य सुपर हीरोज़ पर कई फ़िल्में व सीरीज़ बन चुकी थी, लेकिन स्पाइडरमैन की फ़िल्म सीरीज़ के अलावा सभी फ़िल्मों को दर्शकों द्वारा नकारा जा चुका था। द अवेंजर्स पहली सफलतम फ़िल्म जिसने बिलियन में कदम रखा। The Avengers Marvel Cinematic Universe की पहली फ़िल्म थी, जिसने दुनिया भर के सिनेमाघरों में एक बिलियन डॉलर से भी अधिक कमाई की थी। यह एक ऐसी फ़िल्म थी जिसने सुपर हीरो फ़िल्मों को एक नया आयाम दिया था। फ़िल्म की कहानी, एक्शन सीन, वीएफएक्स और कई सुपर हीरोज को एक साथ जुड़ना दर्शकों के लिए काफ़ी नया और रोमांचकारी साबित हुआ और इसे खूब पसंद किया गया था। मार्वल ने द एवेंजर्स में किया था रियल सुपर हीरो का उपयोग। मार्वल ने द एवेंजर्स में किया था रियल सुपर हीरो का उपयोग। जी हाँ, द एवेंजर्स फ़िल्म में असली सुपर हीरो का इस्तेमाल किया गया था, लेकिन वे कोई बिजली, आग या काल्पनिक शक्ति पैदा करने वाले नहीं, बल्कि वास्तविक दुनिया के बहादुर पुलिसकर्मी थे। फ़िल्म के एक दृश्य में जब न्यूयॉर्क शहर में एवेंजर्स का सामना उनके दुश्मनों से होता है, तब निर्देशकों ने उनकी मदद करने के लिए ओहियो राज्य से तीन सौ इक्यानवेवीं सैन्य पुलिस बल बटालियन के वास्तविक सदस्यों को शामिल किया था। हॉकआई कैरेक्टर की गंभीरता। मार्वल के अंतर्गत हॉकआई एजेंट क्लिंट बार्टन की भूमिका निभाने वाले अभिनेता जेरेमी रेनर ने इस कैरेक्टर को बहुत गंभीरता से लिया। उन्होंने स्पष्ट रूप से तीरंदाजी सीखी थी, इसलिए उनके अभिनय में खलनायकों पर चलने वाला तीर किसी पेशेवर से कम नहीं लगा।
हल्क के चरित्र के लिए पहली पसंद था कोई और। वैसे तो 2018 में आई फ़िल्म द इनक्रेडिबल हल्क में ब्रूस बैनर द हल्क की भूमिका एडवर्ड नॉर्टन ने निभाई थी, जिन उनकी इसी प्रसिद्धि के कारण वह मार्वल की पहली पसंद थे। वही बात करें द इनक्रेडिबल हल्क के निर्देशक लुई लेट्रियल के अनुसार तो हल्क के किरदार में अभिनेता मार्क रफेलो ही बहुत पहले से फिट आते थे और बाद में चलकर ऐसा ही हुआ। ब्रूस बैनर हल्क की भूमिका में द एवेंजर्स और आगे की फ़िल्म के लिए मार्क ने नॉर्टन को रिप्लेस किया। देखा जाए तो हल्क की भूमिका में मार्क ने एक अलग ही छाप छोड़ी है। हल्क की भूमिका के लिए मार्क को मिली हॉलीवुड के सुपरस्टार आर डी जे से प्रोत्साहना। साल 2012 में जब द एवेंजर्स में ब्रूस बैनर द हल्क की भूमिका निभाने के लिए मार्क रफेलो को चुना गया, तब वह एक सुपर हीरो के रूप में किसी बड़ी बजट की फ़िल्म में अभिनय करने के लिए असहज महसूस कर रहे थे। उस समय हॉलीवुड के सुपरस्टार आर डी जे यानी रॉबर्ट डाउनी जूनियर ने उन्हें अभिनय करने के लिए प्रोत्साहित किया, क्योंकि वह मार्क के सबसे अच्छे दोस्त थे और खुद ही सुपर हीरो आयरन मैन की भूमिका निभा रहे थे। आयरन ने अपने दोस्त के लिए लिखा था कि Ruffalo let's go, let's do this. Spiderman के नाम में हाइफन का उपयोग। राइटर स्टैनली ने स्पाइडरमैन के नाम में हाइफोन लगाया। ऐसा इसलिए किया गया क्योंकि और क्योंकि सुपरमैन और स्पाइडरमैन दोनों ही एक जैसे नाम बन जाते हैं, जो पहली बार तेज नज़र में पढ़ने पर दर्शकों के लिए संशय पैदा कर सकते हैं। जर्मनी के कुछ छोटे थिएटर्स में हुआ था एवेंजर्स राज ऑफ अल्ट्रॉन का विरोध। साल 2014 में जब film Avengers age of Ultron दुनिया भर में रिलीज हुई, तब जर्मनी के कुछ शहरों में थिएटर्स में इसका विरोध हुआ। ऐसा इसलिए हुआ था क्योंकि डिज्नी बॉक्स ऑफिस पर टिकटों की बिक्री का तिरपन प्रतिशत मुनाफा चाहता था, जो कि पारंपरिक 47.7 प्रतिशत की तुलना में अधिक था। हालाँकि यह संख्या में बहुत बड़ा अंतर नहीं लग सक, लग सकता, लेकिन जर्मनी के कुछ छोटे थिएटर्स के लिए कमाई में एक बड़ा अंतर जरूर था, इसलिए उस समय उन्होंने इस फिल्म को स्क्रीन नहीं दिया। बोर होने से बचने के लिए सितारों ने खेला बोगल। फिल्म की शूटिंग के समय लगता है जैसे कि किसी दृश्य को दिखाने के लिए सेट व लाइटिंग में समायोजन करना और उसके बाद दूसरे दृश्य के लिए दूसरा सेट व लाइटिंग। ऐसे में एवेंजर्स के सितारों को देर तक नए शॉट के लिए इंतजार करना पड़ता था। इस दौरान कैप्टन अमेरिका स्टीव रॉजर्स की भूमिका निभाने वाले अभिनेता क्रिस इवांस ने बताया कि उन्होंने खुद को उबने से रोकने के लिए और भी अन्य कलाकारों, जो कि उनके दोस्त भी थे, के साथ बोगल गेम खूब खेला है। द एवेंजर्स फ़िल्म को अंतरिक्ष में दिखाया गया। अंतरिक्ष जहां कई सितारे चमकते हैं, वहीं कुछ चुनिंदा दर्शकों ने द एवेंजर्स की स्क्रीनिंग के दौरान धरती के सितारों को देखा और वे दर्शक थे अंतरिक्ष यात्री। अंतरिक्ष में ह्यूस्टन में नासा के मिशन कंट्रोल में पृथ्वी की परिक्रमा करने वाले अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन को द एवेंजर्स फ़िल्म की एक डिजिटल प्रति भेजी। उस समय आईएसएस में मौजूद अंतरिक्ष यात्रियों को इस फ़िल्म को देखने का दुर्लभ अवसर मिला था। बताते चले कि द एवेंजर्स फ़िल्म के कुछ हिस्सों को नासा में भी फिल्माया गया था और शायद यही कारण था कि इस फ़िल्म को अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन में भी दिखाया गया है। स्कॉटलेस बीच और क्विकसिल्वर की उत्पत्ति को बदला गया था। कॉमिक किताबों में स्कॉटलेस चा और क्विकसिल्वर ने एक्स-मेन के कैरेक्टर मैग्नेटो को उनकी खलनायकी में सहायता की थी, लेकिन फ़िल्म स्टूडियो के कुछ अधिकारों के कारण एक्स-मेन अन्य मार्वल संस्थाओं से अलग हो गए। इस कारण से एवेंजर्स एज ऑफ़ अल्ट्रॉन के निर्माता टीम ने वांडा मैक्सिमम, वाडला मैक्सिमम और स्कॉटलेस और पिएत्रो मैक्सिमॉफ क्विकसिल्वर को एक अलग मूल कहानी दी थी। इस फ़िल्म में वांडा स्कॉटलेस एस की भूमिका में एलिजाबेथ ओल्सेन और पिएत्रो क्विकसिल्वर की भूमिका में आरोन टेलर जॉनसन नज़र आए हैं। कैप्टन अमेरिका सिविल वार के दौरान क्रिस इवांस हुए थे चोटिल। Film Captain America Civil War के सह निर्देशक जो रूसो ने बताया था कि फ़िल्म का सबसे शक्तिशाली शॉट था स्टीव रॉजर्स का अपने हाथों से एक हेलीकॉप्टर को उड़ान भरने से रोकना। इस शॉट को फ़िल्म के पहले टीजर ट्रेलर में भी दिखाया गया था। इस सीन को शूट करने से पहले क्रिस इवांस ने शारीरिक शारीरिक रूप से चरित्र को वास्तविक रूप देने के लिए जिम में बहुत मेहनत की थी। बाद में फ़िल्म का यह दृश्य काफ़ी शानदार साबित हुआ था, लेकिन क्रिस ने शूटिंग के समय इसे फिल्माते हुए अपनी बांह में मांसपेशियों को घायल कर लिया था। ब्लैक पैंथर का नाम बाद में चुना गया। मार्वल ने ब्लैक पैंथर का नाम सबसे पहले ब्लैक लेपर्ड रखना चाहा था, लेकिन इसका संदर्भ एक राजनीतिक पार्टी से होने के कारण यह नाम बदल दिया गया। एमसीयू के अंतर्गत ब्लैक पैंथर की भूमिका निभाने वाले अभिनेता चैडविक बोजमैन की साल 2020 में कैंसर के कारण मृत्यु हो चुकी है, इसलिए निर्माताओं ने ब्लैक पैंथर को एक नया रूप दिया, जिसे फ़िल्म ब्लैक पैंथर के sequel Black Panther Wakanda Forever में देखा जा सकेगा, जो कि 11 नवंबर 2022 को रिलीज़ हो रही है। एवेंजर्स इन्फिनिटी वार में एक पुराने विलन की वापसी। Captain America the First Avengers में मुख्य विलन रेड स्कल को आखिरी बार इसी फ़िल्म में देखा गया था और इसकी उपस्थिति तब तक एक रहस्य बन बन रही जब तक कि बनी रही जब तक कि इसे सिनेमाघरों में फ़िल्म एवेंजर्स इन्फिनिटी वार में नहीं दिखाया गया था। एवेंजर्स इन्फिनिटी वार यूट्यूब पर सबसे ज़्यादा देखा जाने वाला हॉलीवुड मूवी ट्रेलर। यूट्यूब पर लॉन्च होने वाली फ़िल्म के ट्रेलर में एवेंजर्स इन्फिनिटी वार का ट्रेलर सबसे लोकप्रिय ट्रेलर बना हुआ है। यूट्यूब पर अब तक इससे 250 मिलियन से भी अधिक बार देखा जा चुका है। स्क्रिप्ट में न होते हुए भी एक डायलॉग बन गया मजाकिया। फ़िल्म एवेंजर्स इन्फिनिटी वार में एक दृश्य के दौरान टाइटन ग्रह पर कुछ सुपर हीरोज आपस में लड़ते हुए दिखाई देते हैं, जिसमें आयरन मैन, स्टार लॉर्ड और ड्रैक्स भी शामिल हैं। उसी दौरान तीनों में एक संवाद होता है, जिसमें स्टार लॉर्ड पूछता है कि गमोरा कहाँ है। इस पर आयरन मैन कहता है, कौन है गमोरा? मज़े की बात तब होती है जब ड्रैक्स कहता है कि क्यों है गमोरा। एक खुलासे में पता चलता है कि ड्रैक्स का डायलॉग तो फ़िल्म के स्क्रिप्ट में था ही नहीं, लेकिन ड्रैक्स ने इस अंदाज ने दृश्यों को और भी मजाकिया बना दिया, जिस कारण निर्माताओं ने इसे फ़िल्म में शामिल कर लिया था। एवेंजर्स एंडगेम बॉक्स ऑफ़िस पर पहले वीकेंड में एक अरब डॉलर की कमाई करने वाली पहली फ़िल्म बनी। दुनिया भर में एवेंजर्स के प्रशंसकों की भारी संख्या के चलते एवेंजर्स फ्रेंचाइजी के अंतर्गत तीन फ़िल्मों ने अलग अलग एक अरब डॉलर से भी अधिक कमाई की थी, जो कि किसी मील के पत्थर से कम नहीं थी। लेकिन जब फ़िल्म के चौथे सीक्वल एवेंजर्स एंडगेम को लॉन्च किया गया, तब इस फ़िल्म ने महज पाँच दिनों के भीतर एंडगेम ने 1.2 अरब डॉलर की कमाई कर ली थी। आज एंडगेम दुनिया भर की दूसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली फ़िल्म बन चुकी है, जो कि जेम्स कैमरन के अवतार फ़िल्म के बाद आती है। इसके साथ ही एवेंजर्स एंडगेम मार्वल की सबसे लंबी फ़िल्म है, जिसकी रनिंग टाइम एक सौ इक्यासी मिनट है। इवांजलिन लिली और पॉल रड ने एक साथ की मार्वल के दो फ़िल्मों की शूटिंग। मार्वल का रिलीज़ शेड्यूल विस्तृत है, जिसमें कई बार एक ही समय के कई प्रोजेक्ट्स को फिल्माना पड़ता है, इसलिए कई मुख्य पात्रों को स्टोरी लाइन जोड़ते हुए सभी फ़िल्मों के बीच निरंतरता बनाए रखना पड़ता है। चूँकि film Ant-Man and the Wasp और एवेंजर्स एंडगेम रिलीज़ होने के लिए एक ही लाइन अप में थे, इसलिए दोनों फ़िल्मों की शूटिंग एक ही समय में होना स्वाभाविक था। इस बीच फ़िल्म के दो सुपर हीरो कैरेक्टर एंटमैन और द वास्प की भूमिका निभाने वाले कलाकारों इवांजलिन लिली और पॉल रड को अक्सर दोनों फ़िल्मों की शूटिंग के लिए उपस्थित रहना पड़ता था, जो कि उनके लिए वाकई में सबसे व्यस्त दौर था। आइए जानते हैं Thor The Dark World की कहानी के बारे में। इसकी कहानी की शुरुआत युगों पहले ओडिन के पिता बोर, डार्क एल्फ मलेकित के साथ संघर्ष करते हुए होती है, जो नौ लोकों पर एथर के नाम से जाना जाने वाला एक हथियार खोलना चाहता है। मलेकित की सेनाओं पर विजय प्राप्त करने के बाद कुर्सेद नामक संवर्धित योद्धाओं सहित स्वार्टलाइफहाइम के अपने घर की दुनिया पर बोर एक पत्थर के स्तंभ के भीतर एथर की सुरक्षा करता है। बोर के लिए अज्ञात मलेखित उनके लेफ्टिनेंट अलग्रिम और मुट्ठी भर डार्क एल्वेस निलंबित एनिमेशन में भाग जाते हैं। वर्तमान में अक्सार्ड में लोकी पृथ्वी पर अपने युद्ध अपराधों के लिए कैद है। इस बीच थॉर योद्धाओं फेडल, वोलस्टैग और सिप के साथ अपने कॉमरेड होगुन के घर वानाहीम पर लुटेरों को पीछे हटाता है। बिफ्रोस्ट के पुनर्निर्माण के बाद नौ स्थानों को शांत करने के लिए युद्ध में यह अंतिम लड़ाई है। दो साल पहले नष्ट किए गए रेनबो ब्रिज, जो दो साल पहले नष्ट हो गए थे, अगस्टियन जल्द ही सीखते हैं कि अपसरण एक दुर्लभ संरेखण नौ लोकों में से आसन्न है। जैसे जैसे घटना नज़दीक आती है, दुनिया को जोड़ने वाले पोर्टल यादृच्छिक रूप से प्रकट होते हैं। लंदन में एस्ट्रोफिजिस्ट डॉक्टर जेन फोस्टर और उनके इंटर्न डार्सी लेविस एक परित्यक्त कारखाने की यात्रा करते हैं, जहां ऐसे पोर्टल दिखाई दिए हैं जो उनके चारों ओर भौतिकी के नियमों को बाधित करते हैं। समूह से अलग होकर फोस्टर को दूसरी दुनिया में भेज दिया जाता है, जहां हेमडाल की निकट देखने वाली दृष्टि से परे एक वह एथर को अवशोषित करती है। हेमडाल थोर को सचेत करता है, उसे पृथ्वी पर ले जाता है। जब थोर को फोस्टर मिल जाता है तो वह अनजाने में एक अलौकिक शक्ति छोड़ती है और थोर उसके साथ असगार्ड लौट जाता है। ओडिन एथर को पहचानते हुए चेतावनी देता है कि एथर न केवल फोस्टर को मार डालेगा, बल्कि इसकी वापसी एक विनाशकारी भविष्यवाणी की शुरुआत करती है। मलेखित एथर की रिहाई से जागा असगार्ड पर हमला करता है। लड़ाई के दौरान मलेखित और अल्ग्रिम फोस्टर की खोज करते हैं, यह महसूस करते हुए कि उसमें एथर है। थोर की मां फ्रिगा को फोस्टर की रक्षा करते हुए घातक रूप से छुरा घोंपा गया है और मलेकित और एलग्रिम को फोस्टर के बिना भागने के लिए मजबूर किया जाता है। ओडिन के असगार्ड को न छेड़ने न छोड़ने के आदेशों के बावजूद थोर अनिच्छा से लोकी की मदद लेता है, जो स्वार्टलाइफ के एक गुप्त पोर्टल के बारे में जानता है, जहां वो असगार्ड से दूर मलेकित को लुभाने और सामना करने के लिए फोस्टर का उपयोग करेंगे। बदले में थोर ने अपनी मां की हत्या के लिए लोकी से मलेकित से बदला लेने का वादा किया। वोल्स स्टैग और सिफ अगास्टियन सैनिकों को रोक रहे हैं और फ्रेडल उनके भागने में मदद कर रहे हैं। थोर, लोकी और फोस्टर हेड स्टॉटलाइम के लिए वहां लोकी मलेकित को पोस्टर से एथर को बाहर निकालने के लिए चकमा देता है, लेकिन उजागर पदार्थ को नष्ट करने का थोर का प्रयास विफल हो जाता है। मले मालेकित एथर के साथ विलीन हो जाता है और अपने जहाज में छोड़ देता है, क्योंकि अल्ग्रिम को मारते समय लोकी को सूली पर चढ़ा दिया जाता है। थोर लोकी को अपनी बाहों में झुलाते हुए उसके पिता को उनके बलिदान के बारे में बताने का वादा करता है। बाद में थॉर और फोस्टर ने पास की एक गुफा में एक और पोर्टल की खोज की और लंदन में लुईस और फोस्टर के संरक्षक डॉक्टर एरिक सेल्वी के साथ पुनर्निर्माण किया, जो पृथ्वी पर लोकी के हमले के, के दौरान हुए मानसिक आघात के कारण संक्षिप्त रूप से संस्थागत थे। वे सीखते हैं कि मलेखित ने ग्रीनविच में कन्वर्स के केंद्र में एथर को हटाकर डार्क एल्वेस के प्रभुत्व को बहाल करने की योजना बनाई है। थोर मलेखित को विभिन्न पोर्टलों और कई दुनियाओं के माध्यम से तब तक लड़ता है जब तक कि एक पोर्टल उन्हें अलग नहीं कर देता। मलेखित को पृथ्वी पर निर्विरोध छोड़ देता है। थोर अपने नॉर्स साथियों की मदद करने के लिए समय पर लौटता है। मलेखित को स्वार्टलाइफ के ले जाने के लिए अपने वैज्ञानिक उपकरणों का उपयोग करता है, जहां उसे अपने ही क्षतिग्रस्त जहाज से कुचल दिया जाता है। थोर असगार्ड लौटता है, जहां वह सिंहासन लेने के लिए ओडिन के प्रस्ताव को स्वीकार करता है और उसे लोकी के बलिदान के बारे में बताता है। जैसे ही वह निकलता है, ओडिन लोकी में बदल जाता है, जो जीवित है और ओडिन का प्रतिरूपण कर रहा है। एक मिड क्रेडिट दृश्य में वेल्स स्टैग और सिफ कलेक्टर के पास जाते हैं और एथर को उसकी देखभाल के लिए सौंपते हैं, यह टिप्पणी करते हुए कि असगार्ड में पहले से ही टेसरैक्ट के साथ दो इन्फिनिटी स्टोन्स को एक साथ पास रखना नासमझी होगी। जैसे ही वे चले जाते हैं, कलेक्टर अन्य पांच पत्थरों को हासिल करने की अपनी इच्छा बताता है। क्रेडिट के बाद के दृश्य में फोस्टर और थोर पृथ्वी पर फिर से मिलते हैं, जबकि लंदन में कहीं जोतुनहेम से एक ठंडा राक्षस गलती से अंतिम लड़ाई के दौरान पृथ्वी पर ले जाया जाता है, जो कि अभी भी आपे से बाहर है। थॉर 2011 की रिलीज से पहले अप्रैल 2011 में मार्वल स्टूडियोज के अध्यक्ष केविन फीगे ने कहा कि द एवेंजर्स, जो कि 2012 में आई थी, के बाद थॉर एक नए साहसिक कार्य में निकल निकल जाएगा। टिप्पणियां कह रही थी कि यह मेरे लिए एक तरह की खबर है, जहां मैं उनसे क्या कहूंगा है यह है कि मैं रोमांचित हूं कि वे इतने अस्वस्थ हैं। मैं दर्शकों को यह बताने के लिए प्रतीक्षा करूंगा कि क्या कोई दूसरा होना चाहिए और फिर अगर यह एक अच्छी बातचीत है, हम सभी के लिए यह रोमांचकारी होगा। लेकिन मुझे यह मनाने के लिए आयरिश अंधविश्वासी रक्त मिला है कि थॉर दो होगा, लेकिन अगर मार्वल ऐसा कहता है तो मुझे लगता है कि यह सच होना चाहिए। फीज ने बाद में बताया कि सीक्वल की घोषणा करने से पहले मार्वल स्टूडियोज ने अनुमान लगाया होगा कि थॉर ने बॉक्स ऑफिस पर कितना अच्छा प्रदर्शन किया, लेकिन कहा, डॉन पाइने भाग दो के लिए कहानी के विचारों पर काम कर रहा है। हमारे पास केन के साथ आने वाले चर्चा के लिए कई विकल्प हैं वापस, लेकिन अभी फोकस पहले वाले पर है। डॉन धीरे-धीरे लेकिन निश्चित रूप से इस बारे में सोच रहा है कि चरित्र को आगे कहां ले जाना है। क्या हम इतने भाग्यशाली हैं? जून 2011 में वॉल्ट डिज्नी स्टूडियोज ने 26 जुलाई 2013 को क्रिस हेमवर्थ के शीर्षक नायक के रूप में अपनी भूमिका को दोहराते हुए थोर सीक्वल के लिए रिलीज की तारीख निर्धारित की। यह भी बताया कि बर्नग निर्देशक के रूप में वापस नहीं आएंगे, लेकिन संभवतः एक उत्पादन क्षमता में शामिल होंगे। लॉस एंजल्स टाइम्स ने बर्नग के प्रस्थान के कारणों के रूप में एक विशेष प्रभाव, भारी महाकाव्य के लिए आवश्यक लंबी प्रतिबद्धता और स्क्रिप्ट प्रक्रिया को तुरंत शुरू करने के दबाव का हवाला दिया। हालांकि वह अगली कड़ी को निर्देशित करने के मौके से उत्साहित थे। बर्नग ने कहा, यह एक लंबा समय था और वे मेरे लिए सीधे दूसरे में वापस जाने के लिए बहुत तेज थे। यह एक सुखद अनुभव था और एक ऐसी फिल्म है जिस पर मुझे बहुत गर्व है। अगले दिन मार्वल ने अगली कड़ी की पटकथा लिखने के लिए पहली फिल्म के श्रेय लेखकों में से एक पाइने को औपचारिक रूप से नियुक्त किया। अगस्त में ब्रायन किर्क ने थोर सीक्वल को निर्देशित करने के लिए शुरुआती बातचीत की। गेम ऑफ थ्रोन्स सहित एबीसीओ और शोटाइम और बीबीसी के लिए टेलीविजन श्रृंखलाओं का निर्देशन करने के बाद किर्क पहली बार एक बड़े बजट की मोशन पिक्चर का निर्देशन किए थे। सितंबर 2011 में टॉम हिडलस्टन ने पुष्टि की कि वह सीक्वल में वापसी करेंगे, यह अनुमान लगाते हुए कि फिल्म में लोकी को अपने किए की जिम्मेदारी लेनी होगी। पैटी जेनकिंस, मॉन्स्टर के निर्देशक और एमसी के द किलिंग के पायलट एपिसोड ने बातचीत के दौरान पैदा हुए संविदात्मक अटकलों के कारण किर्क ने गुजर जाने के बाद किर्क के गुजर जाने के बाद फिल्म को निर्देशक निर्देशित करने के लिए मार्वल स्टूडियोज और डिज्नी के साथ शुरुआती बातचीत में प्रवेश किया। बाद के महीने में फीगे ने कहा कि अगली कड़ी थोर को सचमुच दूसरी दुनिया में ले जाएगी और मुख्य रूप से उस चरित्र की यात्रा होगी, उसकी और जेन फोस्टर की, और कैसे उसके पिता के साथ नया गतिशील काम कर रहा है, साथ ही साथ क्या द नाइट वर्ड्स के लिए व्यापक दांव है। तेरह अक्टूबर 2011 को मार्वल ने पुष्टि की कि जेनकिंस सीक्वल का निर्देशन करेंगे और नताली पोर्टमैन स्टार के रूप में वापसी करेंगे। डिज्नी ने फिल्म की रिलीज की तारीख भी 15 नवंबर 2013 कर दी।
Thor The Dark World 2013 में बनी एक अमेरिकी सुपर हीरो फ़िल्म है, जो मार्वल कॉमिक्स किरदार थॉर पर आधारित है, जिसे मार्वल स्टूडियोज द्वारा उत्पादित किया गया है और Walt Disney Studios Motion Pictures द्वारा वितरित किया गया है। यह 2011 में आई थॉर फ़िल्म की अगली कड़ी है और मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स में आठवीं फ़िल्म है। इस फ़िल्म को एलन टेलर द्वारा निर्देशित किया गया था, जिसमें क्रिस्टोफर योस्ट ने पटकथा तैयार की और क्रिस्टोफर मार्क्स और स्टीफन मैकफली की लेखन टीम थी। इसमें क्रिस हेमवर्थ को थॉर के रूप में दर्शाया गया था। क्रिस के साथ इस फ़िल्म में Natalie Portman, Tom Hiddleston, Anthony Hopkins, Stellan Skarsgard, Idris Elba, Christopher Eccleston, Adewale Akinnuoye Agbaje, Kat Dennings, Ray Stevens, Zachary Levi, Tadanobu Asano, Jaimie Alexander और रेनो रूसे थे। Thor The Dark World में थार लोकी के साथ मिलकर डार्क एल्बम्स से ब्रह्मांड के नौ क्षेत्रों को बचाने के लिए लड़ता है। मैलेकिथ, जो ब्रह्मांड को अंधेरे में डुबकी लगाने का इरादा रखता है, डार्क एबल्स का नेतृत्व करता है। इस फ़िल्म को निर्देशित किया था एलन टेलर ने। इसके निर्माता थे केविन फाइगी। ये पटकथा थी क्रिस्टोफर योस्ट, क्रिस्टोफर मार्क्स और स्टीफन मैकफीली की। ये कहानी थी डॉन पैटन, जो कि लेखक हैं उनकी। ये आधारित है थॉर स्टैनली के द्वारा। इसमें अभिनेता थे जो हम आपको पहले ही बता चुके हैं। इसमें म्यूजिक दिया था ब्रायन टाइलर ने। इसका स्टूडियो था मार्वल स्टूडियो। इसके वितरक थे Walt Disney Studios Motion Pictures. ये रिलीज हुई थी अक्टूबर बाईस दो हज़ार तेरह में और नवंबर आठ दो हज़ार तेरह में अमेरिका में रिलीज हुई थी। इस यह फिल्म 112 मिनट लंबी है। ये भारत ये संयुक्त राज्य अमेरिका में रिलीज हुई थी, अंग्रेजी भाषा में रिलीज हुई थी। इस फिल्म की लागत 170 से दो सौ बहत्तर मिलियन, इसका कुल कारोबार 644.6 मिलियन बताई गई है और इसका कुल कारोबार 644.6 मिलियन बताई गई है। थार फ़िल्म का विकास डार्क वर्ल्ड अप्रैल 2011 में शुरू हुई थी, जब निर्माता केविन फेज ने क्रॉसओवर फ़िल्म द एवेंजर्स का पालन करने के लिए एक अनुक्रम की योजना की घोषणा की। जुलाई 2011 में थार के निर्देशक केनेथ ब्रनाघ ने परियोजना से अपना नाम वापस ले लिया। जनवरी 2012 में टेलर को निर्देशक बनाने से पहले ब्रायन किर्क और पेटी जेनकिंस को फ़िल्म निर्देशित करने के लिए सोचा गया था। अगस्त 2012 में एक्लेस्टन, डेनिक्स और अकिन्वे अग्जाबे को सहायक कलाकार कास्ट किया गया। प्रिंसिपल फोटोग्राफी सितंबर 2012 में सरे इंग्लैंड में आइसलैंड और लंदन में जारी होने वाली फिल्मांकन के साथ दिसंबर 2012 में शुरू होने से पहले शुरू हुई थी।
Thor The Dark World को पोस्ट प्रोडक्शन में थ्री डी में परिवर्तित कर दिया गया था। Thor The Dark World का प्रीमियर 22 अक्टूबर 2013 को लंदन में ओडेन लीसेस्टर स्क्वायर में किया गया था और संयुक्त राज्य अमेरिका में 8 नवंबर 2013 को रिलीज हुई थी। कई समीक्षकों ने इसे अपने दृश्य प्रभाव और प्रदर्शन, विशेष रूप से हेम्सवर्थ और हिडलस्टन के लिए सराहना की, लेकिन इसकी कहानी, खलनायक और पेसिंग की आलोचना की। कई समीक्षकों ने इसे एमसीयू की सबसे कमज़ोर फिल्म घोषित कर दिया। यह फिल्म एक व्यावसायिक सफलता थी जिसने दुनिया भर में 644 मिलियन से अधिक की कमाई की और इसे 2013 की दसवीं सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बना दिया। इस कड़ी की तीसरी फिल्म थॉर रैग्नारोक को 3 नवंबर 2017 को रिलीज किया गया था। कल्पों पहले ओडिन के पिता बोर डार्क एल्फ मलेकिथ के साथ संघर्ष करते हैं, जो ब्रह्मांड के नौ क्षेत्रों पर एथर के नाम से जाने वाले हथियार को उजागर करना चाहते थे। मलकित की सेनाओं पर विजय प्राप्त करने के बाद क्रुसेड नामक बड़े योद्धाओं सहित स्वार्टल्फहैम के घर की दुनिया में बोर एक पत्थर के स्तंभ के भीतर एथर की रक्षा करता है। बोर के लिए अज्ञात मलेकित के साथ साथ उनके लेफ्टिनेंट अलीग्रीम और डार्क एल्फ के कुछ मुट्ठी निलंबित एनिमेशन में भाग गए। एमसीयू यानी मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स के अंतर्गत आने वाली सुपर हीरोज की फिल्म सीरीज दुनिया की सबसे सफलतम फिल्म सीरीज है, जिसकी हर फिल्म में शामिल सुपर हीरोज मेल हो या फीमेल सभी का कैरेक्टर एक से बढ़कर एक है। इसकी शुरुआत हुई थी साल 2008 में आई फिल्म आयरन मैन से। निर्माताओं ने इस सीरीज के तेईस फिल्मों से में सभी सुपर हीरोज को एक बेहतरीन कहानी देकर एक कड़ी में जोड़ा है। इस सीरीज की हर एक फिल्म में कुछ रोचक बातें हैं और हम इस आज की वीडियो में इससे जुड़े कुछ अनजाने तथ्यों के बारे में चर्चा करेंगे। अगर आप मार्वल के प्रशंसक हैं तो आपको पता होगा कि इसके फिल्मों की श्रृंखला कितनी अद्भुत है। इसके हर फिल्म में हर एक सुपर हीरो की अपनी कहानी है, जिन्हें तेरह वर्षों में बनाया गया है और एक एक कर दर्शकों के बीच लाया गया है। अंत में सभी फिल्मों को एक कड़ी में जोड़कर एक फिल्म एवेंजर्स एंडगेम से निष्कर्ष निकाला गया है। फिल्मों की इस श्रृंखला में जितने भी सुपर हीरो शामिल हैं, उन्हें ही एवेंजर्स नाम दिया गया है। उन्हीं एवेंजर्स से जुड़ी फिल्म के दृश्यों या रिलीजिंग या शूटिंग के दौरान कुछ रोचक और अजनबी बातें हैं, जिन्हें हम आज आपके साथ साझा करेंगे। मार्वल कॉमिक के महान लेखक स्टैन ली ने भूतकाल में अपने कई संघर्षों के बाद आयरन मैन को लॉन्च करने में सफलता पाई थी। आयरन मैन जो कि बाद में इस फिल्म रिलीज का सबसे स्मार्ट और दर्शकों का सबसे चहेता सुपर हीरो बनकर उभरा। इससे पहले पिछले कई दशकों में आयरन मैन और अन्य सुपर हीरोज पर कई फिल्में व सीरीज बन चुकी थी, लेकिन स्पाइडरमैन की फिल्म सीरीज के अलावा सभी फिल्मों को दर्शकों द्वारा नकारा जा चुका था। द अवेंजर्स पहली सफलतम फिल्म जिसने बिलियन में कदम रखा। The Avengers Marvel Cinematic Universe की पहली फिल्म थी जिसने दुनिया भर के सिनेमाघरों में एक बिलियन डॉलर से भी अधिक कमाई की थी। यह एक ऐसी फिल्म थी जिसने सुपर हीरो फिल्मों को एक नया आयाम दिया था।
फ़िल्म की कहानी, एक्शन सीन, वीएफएक्स और कई सुपर हीरोज को एक साथ जुड़ना दर्शकों के लिए काफ़ी नया और रोमांचकारी साबित हुआ और इसे खूब पसंद किया गया था। मार्वल ने द एवेंजर्स में किया था रियल सुपर हीरो का उपयोग। मार्वल ने द एवेंजर्स में किया था रियल सुपर हीरो का उपयोग। जी हाँ, द एवेंजर्स फ़िल्म में असली सुपर हीरो का इस्तेमाल किया गया था, लेकिन वे कोई बिजली, आग या काल्पनिक शक्ति पैदा करने वाले नहीं बल्कि वास्तविक दुनिया के बहादुर पुलिसकर्मी थे। फ़िल्म के एक दृश्य में जब न्यूयॉर्क शहर में एवेंजर्स का सामना उनके दुश्मनों से होता है, तब निर्देशकों ने उनकी मदद करने के लिए ओहियो राज्य से तीन सौ इक्यानवेवीं सैन्य पुलिस बल बटालियन के वास्तविक सदस्यों को शामिल किया था। हॉकआई कैरेक्टर की गंभीरता। मार्वल के अंतर्गत हॉकआई एजेंट क्लिंट बार्टन की भूमिका निभाने वाले अभिनेता जेरेमी रेनर ने इस कैरेक्टर को बहुत गंभीरता से लिया। उन्होंने स्पष्ट रूप से तीरंदाजी सीखी थी, इसलिए उनके अभिनय में खलनायकों पर चलने वाला तीर किसी पेशेवर से कम नहीं लगा। हल्क के चरित्र के लिए पहली पसंद था कोई और। वैसे तो 2018 में आई फ़िल्म द इनक्रेडिबल हल्क में ब्रूस बैनर द हल्क की भूमिका एडवर्ड नॉर्टन ने निभाई थी, जिन उनकी इसी प्रसिद्धि के कारण वह मार्वल की पहली पसंद थे। वही बात करें द इनक्रेडिबल हल्क के निर्देशक लुई लेट्रियल के अनुसार तो हल्क के किरदार में अभिनेता मार्क रफेलो ही बहुत पहले से फिट आते थे और बाद में चलकर ऐसा ही हुआ। ब्रूस बैनर हल्क की भूमिका में द एवेंजर्स और आगे की फ़िल्म के लिए मार्क ने नॉर्टन को रिप्लेस किया। देखा जाए तो हल्क की भूमिका में मार्क ने एक अलग ही छाप छोड़ी है। हल्क की भूमिका के लिए मार्क को मिली हॉलीवुड के सुपरस्टार आर डी जे से प्रोत्साहना। साल 2012 में जब द एवेंजर्स में ब्रूस बैनर द हल्क की भूमिका निभाने के लिए मार्क रफेलो को चुना गया, तब वह एक सुपर हीरो के रूप में किसी बड़ी बजट की फ़िल्म में अभिनय करने के लिए असहज महसूस कर रहे थे। उस समय हॉलीवुड के सुपरस्टार आर डी जे यानी रॉबर्ट डाउनी जूनियर ने उन्हें अभिनय करने के लिए प्रोत्साहित किया, क्योंकि वह मार्क के सबसे अच्छे दोस्त थे और खुद ही सुपर हीरो आयरन मैन की भूमिका निभा रहे थे। आयरन ने अपने दोस्त के लिए लिखा था कि Ruffalo let's go, let's do this. Spiderman के नाम में हाइफन का उपयोग। राइटर स्टैन ली ने स्पाइडरमैन के नाम में हाइफोन लगाया। ऐसा इसलिए किया गया क्योंकि और क्योंकि सुपरमैन और स्पाइडरमैन दोनों ही एक जैसे नाम बन जाते हैं, जो पहली बार तेज नज़र में पढ़ने पर दर्शकों के लिए संशय पैदा कर सकते हैं। जर्मनी के कुछ छोटे थिएटर्स में हुआ था एवेंजर्स राज ऑफ अल्ट्रॉन का विरोध। साल 2014 में जब film Avengers Age of Ultron दुनिया भर में रिलीज हुई, तब जर्मनी के कुछ शहरों में थिएटर्स में इसका विरोध हुआ। ऐसा इसलिए हुआ था क्योंकि डिज्नी बॉक्स ऑफिस पर टिकटों की बिक्री का तिरपन प्रतिशत मुनाफा चाहता था, जो कि पारंपरिक 47.7 प्रतिशत की तुलना में अधिक था। हालाँकि यह संख्या में बहुत बड़ा अंतर नहीं लग सक, लग सकता, लेकिन जर्मनी के कुछ छोटे थिएटर्स के लिए कमाई में एक बड़ा अंतर ज़रूर था, इसलिए उस समय उन्होंने इस फ़िल्म को स्क्रीन नहीं दिया। बोर होने से बचने के लिए सितारों ने खेला बोगल। फ़िल्म की शूटिंग के समय लगता है जैसे कि किसी दृश्य को दिखाने के लिए सेट व लाइटिंग में समायोजन करना और उसके बाद दूसरे दृश्य के लिए दूसरा सेट व लाइटिंग। ऐसे में एवेंजर्स के सितारों को देर तक नए शॉट के लिए इंतज़ार करना पड़ता था। इस दौरान कैप्टन अमेरिका स्टीव रॉजर्स की भूमिका निभाने वाले अभिनेता क्रिस इवांस ने बताया कि उन्होंने खुद को उबने से रोकने के लिए और भी अन्य कलाकारों, जो कि उनके दोस्त भी थे, के साथ बोगल गेम खूब खेला है। द एवेंजर्स फ़िल्म को अंतरिक्ष में दिखाया गया। अंतरिक्ष जहाँ कई सितारे चमकते हैं, वहीं कुछ चुनिंदा दर्शकों ने द एवेंजर्स की स्क्रीनिंग के दौरान धरती के सितारों को देखा और वे दर्शक थे अंतरिक्ष यात्री। अंतरिक्ष में ह्यूस्टन में नासा के मिशन कंट्रोल में पृथ्वी की परिक्रमा करने वाले अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन को द एवेंजर्स फ़िल्म की एक डिजिटल प्रति भेजी। उस समय आईएसएस में मौजूद अंतरिक्ष यात्रियों को इस फ़िल्म को देखने का दुर्लभ अवसर मिला था। बताते चले कि द एवेंजर्स फ़िल्म के कुछ हिस्सों को नासा में भी फिल्माया गया था और शायद यही कारण था कि इस फ़िल्म को अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन में भी दिखाया गया है। स्कॉटलेस बीच और क्विकसिल्वर की उत्पत्ति को बदला गया था। कॉमिक किताबों में स्कॉटलेस चा और क्विकसिल्वर ने एक्स-मेन के कैरेक्टर मैग्नेटो को उनकी खलनायकी में सहायता की थी, लेकिन फ़िल्म स्टूडियो के कुछ अधिकारों के कारण एक्स-मेन अन्य मार्वल संस्थाओं से अलग हो गए। इस कारण से एवेंजर्स एज ऑफ़ अल्ट्रॉन के निर्माता टीम ने वांडा मैक्सिमम, वाडला मैक्सिमम और स्कॉटलेस और पिएत्रो मैक्सिमॉफ क्विकसिल्वर को एक अलग मूल कहानी दी थी। इस फ़िल्म में वांडा स्कॉटलेस एस की भूमिका में एलिजाबेथ ओल्सेन और पिएत्रो क्विकसिल्वर की भूमिका में आरोन टेलर जॉनसन नज़र आए हैं। कैप्टन अमेरिका सिविल वार के दौरान क्रिस इवांस हुए थे चोटिल। Film Captain America Civil War के सह निर्देशक जो रूसो ने बताया था कि फ़िल्म का सबसे शक्तिशाली शॉट था स्टीव रॉजर्स का अपने हाथों से एक हेलीकॉप्टर को उड़ान भरने से रोकना। इस शॉट को फ़िल्म के पहले टीजर ट्रेलर में भी दिखाया गया था। इस सीन को शूट करने से पहले क्रिस इवांस ने शारीरिक शारीरिक रूप से चरित्र को वास्तविक रूप देने के लिए जिम में बहुत मेहनत की थी। बाद में फ़िल्म का यह दृश्य काफ़ी शानदार साबित हुआ था, लेकिन क्रिस ने शूटिंग के समय इसे फिल्माते हुए अपनी बांह में मांसपेशियों को घायल कर लिया था।
ब्लैक पैंथर का नाम बाद में चुना गया। मार्वल ने ब्लैक पैंथर का नाम सबसे पहले ब्लैक लेपर्ड रखना चाहा था, लेकिन इसका संदर्भ एक राजनीतिक पार्टी से होने के कारण यह नाम बदल दिया गया। एमसीयू के अंतर्गत ब्लैक पैंथर की भूमिका निभाने वाले अभिनेता चैडविक बोजमैन की साल 2020 में कैंसर के कारण मृत्यु हो चुकी है, इसलिए निर्माताओं ने ब्लैक पैंथर को एक नया रूप दिया, जिसे फ़िल्म ब्लैक पैंथर के sequel Black Panther Wakanda Forever में देखा जा सकेगा, जो कि 11 नवंबर 2022 को रिलीज़ हो रही है। एवेंजर्स इन्फिनिटी वार में एक पुराने विलन की वापसी। Captain America the First Avengers में मुख्य विलन रेड स्कल को आखिरी बार इसी फ़िल्म में देखा गया था और इसकी उपस्थिति तब तक एक रहस्य बन बन रही जब तक कि बनी रही जब तक कि इसे सिनेमाघरों में फ़िल्म एवेंजर्स इन्फिनिटी वार में नहीं दिखाया गया था। एवेंजर्स इन्फिनिटी वार यूट्यूब पर सबसे ज़्यादा देखा जाने वाला हॉलीवुड मूवी ट्रेलर। यूट्यूब पर लॉन्च होने वाली फ़िल्म के ट्रेलर में एवेंजर्स इन्फिनिटी वार का ट्रेलर सबसे लोकप्रिय ट्रेलर बना हुआ है। यूट्यूब पर अब तक इससे 250 मिलियन से भी अधिक बार देखा जा चुका है। स्क्रिप्ट में न होते हुए भी एक डायलॉग बन गया मजाकिया। फ़िल्म एवेंजर्स इन्फिनिटी वार में एक दृश्य के दौरान टाइटन ग्रह पर कुछ सुपर हीरोज आपस में लड़ते हुए दिखाई देते हैं, जिसमें आयरन मैन, स्टार लॉर्ड और ड्रैक्स भी शामिल हैं। उसी दौरान तीनों में एक संवाद होता है, जिसमें स्टार लॉर्ड पूछता है कि गमोरा कहाँ है। इस पर आयरन मैन कहता है, कौन है गमोरा। मज़े की बात तब होती है जब ड्रैक्स कहता है कि क्यों है गमोरा। एक खुलासे में पता चलता है कि ड्रैक्स का डायलॉग तो फ़िल्म के स्क्रिप्ट में था ही नहीं, लेकिन ड्रैक्स ने इस अंदाज ने दृश्यों को और भी मजाकिया बना दिया, जिस कारण निर्माताओं ने इसे फ़िल्म में शामिल कर लिया था। एवेंजर्स एंडगेम बॉक्स ऑफ़िस पर पहले वीकेंड में एक अरब डॉलर की कमाई करने वाली पहली फ़िल्म बनी। दुनिया भर में एवेंजर्स के प्रशंसकों की भारी संख्या के चलते एवेंजर्स फ्रेंचाइजी के अंतर्गत तीन फ़िल्मों ने अलग अलग एक अरब डॉलर से भी अधिक कमाई की थी, जो कि किसी मील के पत्थर से कम नहीं थी। लेकिन जब फ़िल्म के चौथे सीक्वल एवेंजर्स एंडगेम को लॉन्च किया गया, तब इस फ़िल्म ने महज पाँच दिनों के भीतर एंडगेम ने 1.2 अरब डॉलर की कमाई कर ली थी। आज एंडगेम दुनिया भर की दूसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली फ़िल्म बन चुकी है, जो कि जेम्स कैमरन के अवतार फ़िल्म के बाद आती है। इसके साथ ही एवेंजर्स एंडगेम मार्वल की सबसे लंबी फ़िल्म है, जिसकी रनिंग टाइम एक सौ इक्यासी मिनट है। इवांजलिन लिली और पॉल रड ने एक साथ की मार्वल के दो फ़िल्मों की शूटिंग। मार्वल का रिलीज़ शेड्यूल विस्तृत है, जिसमें कई बार एक ही समय के कई प्रोजेक्ट्स को फिल्माना पड़ता है, इसलिए कई मुख्य पात्रों को स्टोरी लाइन जोड़ते हुए सभी फ़िल्मों के बीच निरंतरता बनाए रखना पड़ता है। चूँकि film Ant Man and the Wasp और एवेंजर्स एंडगेम रिलीज़ होने के लिए एक ही लाइन अप में थे, इसलिए दोनों फ़िल्मों की शूटिंग एक ही समय में होना स्वाभाविक था। इस बीच फ़िल्म के दो सुपर हीरो कैरेक्टर एंटमैन और द वास्प की भूमिका निभाने वाले कलाकारों इवांजलिन लिली और पॉल रड को अक्सर दोनों फ़िल्मों की शूटिंग के लिए उपस्थित रहना पड़ता था, जो कि उनके लिए वाकई में सबसे व्यस्त दौर था। आइए जानते हैं Thor The Dark World की कहानी के बारे में। इसकी कहानी की शुरुआत युगों पहले ओडिन के पिता बोर, डार्क एल्फ मलेकित के साथ संघर्ष करते हुए होती है, जो नौ लोकों पर एथर के नाम से जाना जाने वाला एक हथियार खोलना चाहता है। मलेकित की सेनाओं पर विजय प्राप्त करने के बाद कुर्सेद नामक संवर्धित योद्धाओं सहित स्वार्टलाइफहाइम के अपने घर की दुनिया पर बोर एक पत्थर के स्तंभ के भीतर एथर की सुरक्षा करता है। बोर के लिए अज्ञात मलेखित उनके लेफ्टिनेंट अलग्रिम और मुट्ठी भर डार्क एल्वेस निलंबित एनिमेशन में भाग जाते हैं। वर्तमान में अक्सार्ड में लोकी पृथ्वी पर अपने युद्ध अपराधों के लिए कैद है। इस बीच थॉर योद्धाओं फ्रेडल, वोलस्टैग और सिप के साथ अपने कॉमरेड होगुन के घर वानाहीम पर लुटेरों को पीछे हटाता है। बिफ्रोस्ट के पुनर्निर्माण के बाद नौ स्थानों को शांत करने के लिए युद्ध में यह अंतिम लड़ाई है। दो साल पहले नष्ट किए गए रेनबो ब्रिज, जो दो साल पहले नष्ट हो गए थे, अगस्टियन जल्द ही सीखते हैं कि अपसरण एक दुर्लभ संरेखण नौ लोकों में से आसन्न है। जैसे जैसे घटना नज़दीक आती है, दुनिया को जोड़ने वाले पोर्टल यादृच्छिक रूप से प्रकट होते हैं। लंदन में एस्ट्रोफिजिस्ट डॉक्टर जेन फोस्टर और उनके इंटर्न डार्सी लेविस एक परित्यक्त कारखाने की यात्रा करते हैं, जहां ऐसे पोर्टल दिखाई दिए हैं जो उनके चारों ओर भौतिकी के नियमों को बाधित करते हैं। समूह से अलग होकर फोस्टर को दूसरी दुनिया में भेज दिया जाता है, जहां हेमडाल की निकट देखने वाली दृष्टि से परे एक वह एथर को अवशोषित करती है। हेमडाल थोर को सचेत करता है, उसे पृथ्वी पर ले जाता है। जब थोर को फोस्टर मिल जाता है तो वह अनजाने में एक अलौकिक शक्ति छोड़ छोड़ती है और थोर उसके साथ अक्सार्ड लौट जाता है। ओडिन एथर को पहचानते हुए चेतावनी देता है कि एथर न केवल फोस्टर को मार डालेगा, बल्कि इसकी वापसी एक विनाशकारी भविष्यवाणी की शुरुआत करती है। मलेकित एथर की रिहाई से जागा अक्सार्ड पर हमला करता है। लड़ाई के दौरान मलेखित और अलग्रिम पोस्टर की खोज करते हैं, यह महसूस करते हुए कि उसमें एथर है। थोर की मां फ्रिगा को फोस्टर की रक्षा करते हुए घातक रूप से छुरा घोंपा गया है और मलेकित और एलिग्रिम को फोस्टर के बिना भागने के लिए मजबूर किया जाता है। ओडिन के अक्सार्ड को न छेड़ने न छोड़ने के आदेशों के बावजूद थोर अनिच्छा से लोकी की मदद लेता है, जो शॉर्ट लाइफ के एक गुप्त पोर्टल के बारे में जानता है, जहां वो अक्सार्ड से दूर मलेकित को लुभाने और सामना करने के लिए फोस्टर का उपयोग करेंगे। बदले में थोर ने अपनी मां की हत्या के लिए लोकी से मलेकित से बदला लेने का वादा किया। वोल्सटैग और सिफ अगास्टियन सैनिकों को रोक रहे हैं और फ्रेडल उनके भागने में मदद कर रहे हैं। थोर, लोकी और फोस्टर हेड स्टॉटलाइम के लिए वहां लोकी मलेखित को पोस्टर से एथर को बाहर निकालने के लिए चकमा देता है, लेकिन उजागर पदार्थ को नष्ट करने का थोर का प्रयास विफल हो जाता है। मले मालेखित एथर के साथ विलीन हो जाता है और अपने जहाज़ में छोड़ देता है, क्योंकि अलग्रिम को मारते समय लोकी को सूली पर चढ़ा दिया जाता है।
थोर लोकी को अपनी बाहों में झुलाते हुए उसके पिता को उनके बलिदान के बारे में बताने का वादा करता है। बाद में थॉर और फोस्टर ने पास की एक गुफा में एक और पोर्टल की खोज की और लंदन में लुईस और फोस्टर के संरक्षक डॉक्टर एरिक सेल्विग के साथ पुनर्निर्माण किया, जो पृथ्वी पर लोकी के हमले के, के दौरान हुए मानसिक आघात के कारण संक्षिप्त रूप से संस्थागत थे। वे सीखते हैं कि मलेखित ने ग्रीनविच में कन्वर्स के केंद्र में एथर को हटाकर डार्क एल्वेस के प्रभुत्व को बहाल करने की योजना बनाई है। थोर मलेखित को विभिन्न पोर्टलों और कई दुनियाओं के माध्यम से तब तक लड़ता है जब तक कि एक पोर्टल उन्हें अलग नहीं कर देता। मलेखित को पृथ्वी पर निर्विरोध छोड़ देता है। थोर अपने नॉर्स साथियों की मदद करने के लिए समय पर लौटता है। मलेखित को स्वार्टलाइफ के ले जाने के लिए अपने वैज्ञानिक उपकरणों का उपयोग करता है, जहां उसे अपने ही क्षतिग्रस्त जहाज से कुचल दिया जाता है। थोर असगार्ड लौटता है, जहां वह सिंहासन लेने के लिए ओडिन के प्रस्ताव को स्वीकार करता है और उसे लोकी के बलिदान के बारे में बताता है। जैसे ही वह निकलता है, ओडिन लोकी में बदल जाता है, जो जीवित है और ओडिन का प्रतिरूपण कर रहा है। एक मिड क्रेडिट दृश्य में वेल्स स्टैग और सिफ कलेक्टर के पास जाते हैं और एथर को उसकी देखभाल के लिए सौंपते हैं, यह टिप्पणी करते हुए कि असगार्ड में पहले से ही टेसरैक्ट के साथ दो इन्फिनिटी स्टोन्स को एक साथ पास रखना नासमझी होगी। जैसे ही वे चले जाते हैं, कलेक्टर अन्य पांच पत्थरों को हासिल करने की अपनी इच्छा बताता है। क्रेडिट के बाद के दृश्य में फोस्टर और थोर पृथ्वी पर फिर से मिलते हैं, जबकि लंदन में कहीं जोतुनहेम से एक ठंडा राक्षस गलती से अंतिम लड़ाई के दौरान पृथ्वी पर ले जाया जाता है, जो कि अभी भी आपे से बाहर है। थॉर 2011 की रिलीज से पहले अप्रैल 2011 में मार्वल स्टूडियोज के अध्यक्ष केविन फीगे ने कहा कि द एवेंजर्स जो कि 2012 में आई थी के बाद थॉर एक नए साहसिक कार्य में निकल निकल जाएगा। टिप्पणियां कह रही थी कि यह मेरे लिए एक तरह की खबर है, जहां मैं उनसे क्या कहूंगा है यह है कि मैं रोमांचित हूं कि वे इतने अस्वस्थ हैं। मैं दर्शकों को यह बताने के लिए प्रतीक्षा करूंगा कि क्या कोई दूसरा होना चाहिए और फिर अगर यह एक अच्छी बातचीत है, हम सभी के लिए रोमांचकारी होगा। लेकिन मुझे यह मनाने के लिए आयरिश अंधविश्वासी रक्त मिला है कि थॉर दो होगा, लेकिन अगर मार्वल ऐसा कहता है तो मुझे लगता है कि यह सच होना चाहिए। फीज ने बाद में बताया कि सीक्वल की घोषणा करने से पहले मार्वल स्टूडियोज ने अनुमान लगाया होगा कि थॉर ने बॉक्स ऑफिस पर कितना अच्छा प्रदर्शन किया, लेकिन कहा, डॉन पाइने भाग दो के लिए कहानी के विचारों पर काम कर रहा है। हमारे पास केन के साथ आने वाले चर्चा के लिए कई विकल्प हैं वापस, लेकिन अभी फोकस पहले वाले पर है। डॉन धीरे धीरे लेकिन निश्चित रूप से इस बारे में सोच रहा है कि चरित्र को आगे कहां ले जाना है। क्या हम इतने भाग्यशाली हैं? जून 2011 में वॉल्ट डिज्नी स्टूडियोज ने 26 जुलाई 2013 को क्रिस हेमवर्थ के शीर्षक नायक के रूप में अपनी भूमिका को दोहराते हुए थोर सीक्वल के लिए रिलीज की तारीख निर्धारित की। यह भी बताया कि बर्नग निर्देशक के रूप में वापस नहीं आएंगे, लेकिन संभवतः एक उत्पादन क्षमता में शामिल होंगे। लॉस एंजल्स टाइम्स ने बर्नग के प्रस्थान के कारणों के रूप में एक विशेष प्रभाव, भारी महाकाव्य के लिए आवश्यक लंबी प्रतिबद्धता और स्क्रिप्ट प्रक्रिया को तुरंत शुरू करने के दबाव का हवाला दिया। हालाँकि वह अगली कड़ी को निर्देशित करने के मौके से उत्साहित थे। बर्निक ने कहा, यह एक लंबा समय था और वे मेरे लिए सीधे दूसरे में वापस जाने के लिए बहुत तेज थे। यह एक सुखद अनुभव था और एक ऐसी फिल्म है जिस पर मुझे बहुत गर्व है। अगले दिन मार्वल ने अगली कड़ी की पटकथा लिखने के लिए पहली फिल्म के श्रेय लेखकों में से एक, पाइने को औपचारिक रूप से नियुक्त किया। अगस्त में, ब्रायन किर्क ने थोर सीक्वल को निर्देशित करने के लिए शुरुआती बातचीत की। गेम ऑफ थ्रोन्स सहित एबीसीओ और शोटाइम और बीबीसी के लिए टेलीविजन श्रृंखलाओं का निर्देशन करने के बाद किर्क पहली बार एक बड़े बजट की मोशन पिक्चर का निर्देशन किए थे। सितंबर 2011 में टॉम हिडलस्टन ने पुष्टि की कि वह सीक्वल में वापसी करेंगे, यह अनुमान लगाते हुए कि फिल्म में लोकी को अपने किए की ज़िम्मेदारी लेनी होगी। पैटी जेनकिंस, मॉन्स्टर के निर्देशक और एमसी के द किलिंग के पायलट एपिसोड ने बातचीत के दौरान पैदा हुए संविदात्मक अटकलों के कारण किर्क ने गुजर जाने के बाद किर्क के गुजर जाने के बाद फिल्म को निर्देशक निर्देशित करने के लिए मार्वल स्टूडियोज और डिज्नी के साथ शुरुआती बातचीत में प्रवेश किया। बाद के महीने में फीगे ने कहा कि अगली कड़ी थोर को सचमुच दूसरी दुनिया में ले जाएगी और मुख्य रूप से उस चरित्र की यात्रा होगी, उसकी और जेन फोस्टर की, और कैसे उसके पिता के साथ नया गतिशील काम कर रहा है, साथ ही साथ क्या द नाइट वर्ड्स के लिए व्यापक दांव है। तेरह अक्टूबर 2011 को मार्वल ने पुष्टि की कि जेनकिंस सीक्वल का निर्देशन करेंगे और नताली पोर्टमैन स्टार के रूप में वापसी करेंगे। डिज्नी ने फिल्म की रिलीज की तारीख भी 15 नवंबर 2013 कर दी। Thor The Dark World 2013 में बनी एक अमेरिकी सुपर हीरो फिल्म है, जो मार्वल कॉमिक्स किरदार थॉर पर आधारित है, जिसे मार्वल स्टूडियोज द्वारा उत्पादित किया गया है और Walt Disney Studios Motion Pictures द्वारा वितरित किया गया है। यह 2011 में आई थॉर फिल्म की अगली कड़ी है और मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स में आठवीं फिल्म है। इस फिल्म को एलन टेलर द्वारा निर्देशित किया गया था, जिसमें क्रिस्टोफर योस्ट ने पटकथा तैयार की और क्रिस्टोफर मार्क्स और स्टीफन मैकफली की लेखन टीम थी। इसमें क्रिस हेमवर्थ को थॉर के रूप में दर्शाया गया था। क्रिस के साथ इस फिल्म में Natalie Portman, Tom Hiddleston, Anthony Hopkins, Stellan Skarsgard, Idris Elba, Christopher Eccleston, Adewale Akinnuoye Agbaje, Kat Dennings, Ray Stevens, Zachary Levi, Tadanobu Asano, Jaimie Alexander और रेनो रूसे थे। Thor The Dark World में थॉर लोकी के साथ मिलकर डार्क एल्बम्स से ब्रह्मांड के नौ क्षेत्रों को बचाने के लिए लड़ता है।
मैलेकिथ, जो ब्रह्मांड को अंधेरे में डुबकी लगाने का इरादा रखता है, डार्क एवल्स का नेतृत्व करता है। इस फ़िल्म को निर्देशित किया था एलन टेलर ने। इसके निर्माता थे केविन फाइगी। ये पटकथा थी क्रिस्टोफर योस्ट, क्रिस्टोफर मार्क्स और स्टीफन मैकफीली की। ये कहानी थी डॉन पैटन, जो कि लेखक हैं उनकी। यह आधारित है थॉर स्टैनली के द्वारा। इसमें अभिनेता थे जो हम आपको पहले ही बता चुके हैं। इसमें म्यूजिक दिया था ब्रायन टाइलर ने। इसका स्टूडियो था मार्वल स्टूडियो। इसके वितरक थे Walt Disney Studios Motion Pictures. ये रिलीज हुई थी अक्टूबर बाईस दो हज़ार तेरह में और नवंबर आठ दो हज़ार तेरह में अमेरिका में रिलीज हुई थी। इस यह फिल्म 112 मिनट लंबी है। ये भारत ये संयुक्त राज्य अमेरिका में रिलीज हुई थी, अंग्रेजी भाषा में रिलीज हुई थी। इस फिल्म की लागत 170 से दो सौ बहत्तर मिलियन, इसका कुल कारोबार 644.6 मिलियन बताई गई है और इसका कुल कारोबार 644.6 मिलियन बताई गई है। थार फिल्म का विकास डार्क वर्ल्ड अप्रैल 2011 में शुरू हुई थी, जब निर्माता केविन फेज ने क्रॉसओवर फ़िल्म द एवेंजर्स का पालन करने के लिए एक अनुक्रम की योजना की घोषणा की। जुलाई 2011 में थार के निर्देशक केनेथ ब्रनाघ ने परियोजना से अपना नाम वापस ले लिया। जनवरी 2012 में टेलर को निर्देशक बनाने से पहले ब्रायन किर्क और पेटी जेनकिंस को फ़िल्म निर्देशित करने के लिए सोचा गया था। अगस्त 2012 में एक्लेस्टन डेनिक्स और अकिन्वे एक्जाबे को सहायक कलाकार कास्ट किया गया। प्रिंसिपल फोटोग्राफी सितंबर 2012 में सरे इंग्लैंड में आइसलैंड और लंदन में जारी होने वाली फिल्मांकन के साथ दिसंबर 2012 में शुरू होने से पहले शुरू हुई थी। Thor The Dark World को पोस्ट प्रोडक्शन में थ्री डी में परिवर्तित कर दिया गया था। Thor The Dark World का प्रीमियर 22 अक्टूबर 2013 को लंदन में ओडेन लीसेस्टर स्क्वायर में किया गया था और संयुक्त राज्य अमेरिका में 8 नवंबर 2013 को रिलीज हुई थी। कई समीक्षकों ने इसे अपने दृश्य प्रभाव और प्रदर्शन विशेष रूप से हेम्सवर्थ और हिडलस्टन के लिए सराहना की, लेकिन इसकी कहानी, खलनायक और पेसिंग की आलोचना की। कई समीक्षकों ने इसे एमसीयू की सबसे कमज़ोर फ़िल्म घोषित कर दिया। यह फ़िल्म एक व्यावसायिक सफलता थी, जिसने दुनिया भर में 644 मिलियन से अधिक की कमाई की और इसे 2013 की दसवीं सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फ़िल्म बना दिया। इस कड़ी की तीसरी फ़िल्म थॉर रैग्नारॉक को 3 नवंबर 2017 को रिलीज़ किया गया था। कल्पों पहले ओडिन के पिता बोर डार्क एल्फ मलेकिथ के साथ संघर्ष करते हैं, जो ब्रह्मांड के नौ क्षेत्रों पर एथर के नाम से जाने वाले हथियार को उजागर करना चाहते थे। मलकित की सेनाओं पर विजय प्राप्त करने के बाद कुर्सेट नामक बड़े योद्धाओं सहित स्वार्टलफैहा के घर की दुनिया में बोर एक पत्थर के स्तंभ के भीतर एथर की रक्षा करता है। बोर के लिए अज्ञात मलेकित के साथ साथ उनके लेफ्टिनेंट अलीग्रीम और डार्क एल्फ के कुछ मुट्ठी निलंबित एनिमेशन में भाग गए। एमसीयू यानी मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स के अंतर्गत आने वाली सुपर हीरोज की फ़िल्म सीरीज़ दुनिया की सबसे सफलतम फ़िल्म सीरीज़ है, जिसकी हर फ़िल्म में शामिल सुपर हीरोज मेल हो या फीमेल सभी का कैरेक्टर एक से बढ़कर एक है।
इसकी शुरुआत हुई थी साल 2008 में आई फ़िल्म आयरन मैन से। निर्माताओं ने इस सीरीज़ के तेईस फ़िल्मों से में सभी सुपर हीरोज़ को एक बेहतरीन कहानी देकर एक कड़ी में जोड़ा है। इस सीरीज़ की हर एक फ़िल्म में कुछ रोचक बातें हैं और हम इस आज की वीडियो में इससे जुड़े कुछ अनजाने तथ्यों के बारे में चर्चा करेंगे। अगर आप मार्वल के प्रशंसक हैं तो आपको पता होगा कि इसके फ़िल्मों की श्रृंखला कितनी अद्भुत है। इसके हर फ़िल्म में हर एक सुपर हीरो की अपनी कहानी है, जिन्हें तेरह वर्षों में बनाया गया है और एक एक कर दर्शकों के बीच लाया गया है। अंत में सभी फ़िल्मों को एक कड़ी में जोड़कर एक फ़िल्म एवेंजर्स एंड गेम से निष्कर्ष निकाला गया है। फ़िल्मों की इस श्रृंखला में जितने भी सुपर हीरो शामिल हैं, उन्हें ही एवेंजर्स नाम दिया गया है। उन्हीं एवेंजर्स से जुड़ी फ़िल्म के दृश्यों या रिलीजिंग या शूटिंग के दौरान कुछ रोचक और अजनबी बातें हैं, जिन्हें हम आज आपके साथ साझा करेंगे। मार्वल कॉमिक के महान लेखक स्टैन ली ने भूतकाल में अपने कई संघर्षों के बाद आयरन मैन को लॉन्च करने में सफलता पाई थी। आयरन मैन जो कि बाद में इस फ़िल्म रिलीज़ का सबसे स्मार्ट और दर्शकों का सबसे चहेता सुपर हीरो बनकर उभरा। इससे पहले पिछले कई दशकों में आयरन मैन और अन्य सुपर हीरोज़ पर कई फ़िल्में व सीरीज़ बन चुकी थी, लेकिन स्पाइडर मैन की फ़िल्म सीरीज़ के अलावा सभी फ़िल्मों को दर्शकों द्वारा नकारा जा चुका था। द अवेंजर्स पहली सफलतम फ़िल्म जिसने बिलियन में कदम रखा। The Avengers Marvel Cinematic Universe की पहली फ़िल्म थी जिसने दुनिया भर के सिनेमाघरों में एक बिलियन डॉलर से भी अधिक कमाई की थी। यह एक ऐसी फ़िल्म थी जिसने सुपर हीरो फ़िल्मों को एक नया आयाम दिया था। फ़िल्म की कहानी, एक्शन सीन, वीएफएक्स और कई सुपर हीरोज को एक साथ जुड़ना दर्शकों के लिए काफ़ी नया और रोमांचकारी साबित हुआ और इसे खूब पसंद किया गया था। मार्वल ने द एवेंजर्स में किया था रियल सुपर हीरो का उपयोग। मार्वल ने द एवेंजर्स में किया था रियल सुपर हीरो का उपयोग। जी हाँ, द एवेंजर्स फ़िल्म में असली सुपर हीरो का इस्तेमाल किया गया था, लेकिन वे कोई बिजली, आग या काल्पनिक शक्ति पैदा करने वाले नहीं, बल्कि वास्तविक दुनिया के बहादुर पुलिसकर्मी थे। फ़िल्म के एक दृश्य में जब न्यूयॉर्क शहर में एवेंजर्स का सामना उनके दुश्मनों से होता है, तब निर्देशकों ने उनकी मदद करने के लिए ओहियो राज्य से तीन सौ इक्यानवेवीं सैन्य पुलिस बल बटालियन के वास्तविक सदस्यों को शामिल किया था। हॉकआई कैरेक्टर की गंभीरता। मार्वल के अंतर्गत हॉकआई एजेंट क्लिंट बार्टन की भूमिका निभाने वाले अभिनेता जेरेमी रेनर ने इस कैरेक्टर को बहुत गंभीरता से लिया। उन्होंने स्पष्ट रूप से तीरंदाजी सीखी थी, इसलिए उनके अभिनय में खलनायकों पर चलने वाला तीर किसी पेशेवर से कम नहीं लगा। हल्क के चरित्र के लिए पहली पसंद था कोई और। वैसे तो 2018 में आई फ़िल्म द इनक्रेडिबल हल्क में ब्रूस बैनर द हल्क की भूमिका एडवर्ड नॉर्टन ने निभाई थी।
जिन उनकी इसी प्रसिद्धि के कारण वह मार्वल की पहली पसंद थे। वही बात करें द इनक्रेडिबल हल्क के निर्देशक लुई लेट्रियल के अनुसार तो हल्क के किरदार में अभिनेता मार्क रफेलो ही बहुत पहले से फिट आते थे और बाद में चलकर ऐसा ही हुआ। ब्रूस बैनर हल्क की भूमिका में द एवेंजर्स और आगे की फ़िल्म के लिए मार्क ने नॉर्टन को रिप्लेस किया। देखा जाए तो हल्क की भूमिका में मार्क ने एक अलग ही छाप छोड़ी है। हल्क की भूमिका के लिए मार्क को मिली हॉलीवुड के सुपरस्टार आर डी जे से प्रोत्साहना। साल 2012 में जब द एवेंजर्स में ब्रूस बैनर द हल्क की भूमिका निभाने के लिए मार्क रफेलो को चुना गया, तब वह एक सुपर हीरो के रूप में किसी बड़ी बजट की फ़िल्म में अभिनय करने के लिए असहज महसूस कर रहे थे। उस समय हॉलीवुड के सुपरस्टार आर डी जे यानी रॉबर्ट डाउनी जूनियर ने उन्हें अभिनय करने के लिए प्रोत्साहित किया, क्योंकि वह मार्क के सबसे अच्छे दोस्त थे और खुद ही सुपर हीरो आयरन मैन की भूमिका निभा रहे थे। आयरन ने अपने दोस्त के लिए लिखा था कि Ruffalo let's go, let's do this. Spiderman के नाम में हाइफन का उपयोग। राइटर स्टैनली ने स्पाइडरमैन के नाम में हाइफोन लगाया। ऐसा इसलिए किया गया क्योंकि और क्योंकि सुपरमैन और स्पाइडरमैन दोनों ही एक जैसे नाम बन जाते हैं, जो पहली बार तेज नज़र में पढ़ने पर दर्शकों के लिए संशय पैदा कर सकते हैं। जर्मनी के कुछ छोटे थिएटर्स में हुआ था एवेंजर्स राज ऑफ अल्ट्रॉन का विरोध। साल 2014 में जब film Avengers Age of Ultron दुनिया भर में रिलीज हुई, तब जर्मनी के कुछ शहरों में थिएटर्स में इसका विरोध हुआ। ऐसा इसलिए हुआ था क्योंकि डिज्नी बॉक्स ऑफिस पर टिकटों की बिक्री का तिरपन प्रतिशत मुनाफा चाहता था, जो कि पारंपरिक 47.7 प्रतिशत की तुलना में अधिक था। हालाँकि यह संख्या में बहुत बड़ा अंतर नहीं लग सक, लग सकता, लेकिन जर्मनी के कुछ छोटे थिएटर्स के लिए कमाई में एक बड़ा अंतर जरूर था, इसलिए उस समय उन्होंने इस फिल्म को स्क्रीन नहीं दिया। बोर होने से बचने के लिए सितारों ने खेला बोगल। फिल्म की शूटिंग के समय लगता है जैसे कि किसी दृश्य को दिखाने के लिए सेट व लाइटिंग में समायोजन करना और उसके बाद दूसरे दृश्य के लिए दूसरा सेट व लाइटिंग। ऐसे में एवेंजर्स के सितारों को देर तक नए शॉट के लिए इंतजार करना पड़ता था। इस दौरान कैप्टन अमेरिका स्टीव रॉजर्स की भूमिका निभाने वाले अभिनेता क्रिस इवांस ने बताया कि उन्होंने खुद को उबने से रोकने के लिए और भी अन्य कलाकारों, जो कि उनके दोस्त भी थे, के साथ बोगल गेम खूब खेला है। द एवेंजर्स फ़िल्म को अंतरिक्ष में दिखाया गया। अंतरिक्ष जहां कई सितारे चमकते हैं, वहीं कुछ चुनिंदा दर्शकों ने द एवेंजर्स की स्क्रीनिंग के दौरान धरती के सितारों को देखा और वे दर्शक थे अंतरिक्ष यात्री। अंतरिक्ष में ह्यूस्टन में नासा के मिशन कंट्रोल में पृथ्वी की परिक्रमा करने वाले अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन को द एवेंजर्स फ़िल्म की एक डिजिटल प्रति भेजी। उस समय आईएसएस में मौजूद अंतरिक्ष यात्रियों को इस फ़िल्म को देखने का दुर्लभ अवसर मिला था। बताते चले कि द एवेंजर्स फ़िल्म के कुछ हिस्सों को नासा में भी फिल्माया गया था और शायद यही कारण था कि इस फ़िल्म को अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन में भी दिखाया गया है। स्कॉटलेस बीच और क्विकसिल्वर की उत्पत्ति को बदला गया था। कॉमिक किताबों में स्कॉटलेस चा और क्विकसिल्वर ने एक्स-मेन के कैरेक्टर मैग्नेटो को उनकी खलनायकी में सहायता की थी, लेकिन फ़िल्म स्टूडियो के कुछ अधिकारों के कारण एक्स-मेन अन्य मार्वल संस्थाओं से अलग हो गए। इस कारण से एवेंजर्स एज ऑफ़ अल्ट्रॉन के निर्माता टीम ने वांडा मैक्सिमम, वाडला मैक्सिमम और स्कॉटलेस और पिएत्रो मैक्सिमॉफ क्विकसिल्वर को एक अलग मूल कहानी दी थी। इस फ़िल्म में वांडा स्कॉटलेस एस की भूमिका में एलिजाबेथ ओल्सेन और पिएत्रो क्विकसिल्वर की भूमिका में आरोन टेलर जॉनसन नज़र आए हैं। कैप्टन अमेरिका सिविल वार के दौरान क्रिस इवांस हुए थे चोटिल। Film Captain America Civil War के सह निर्देशक जो रूसो ने बताया था कि फ़िल्म का सबसे शक्तिशाली शॉट था स्टीव रॉजर्स का अपने हाथों से एक हेलीकॉप्टर को उड़ान भरने से रोकना। इस शॉट को फ़िल्म के पहले टीजर ट्रेलर में भी दिखाया गया था। इस सीन को शूट करने से पहले क्रिस इवांस ने शारीरिक शारीरिक रूप से चरित्र को वास्तविक रूप देने के लिए जिम में बहुत मेहनत की थी। बाद में फ़िल्म का यह दृश्य काफ़ी शानदार साबित हुआ था, लेकिन क्रिस ने शूटिंग के समय इसे फिल्माते हुए अपनी बांह में मांसपेशियों को घायल कर लिया था। ब्लैक पैंथर का नाम बाद में चुना गया। मार्वल ने ब्लैक पैंथर का नाम सबसे पहले ब्लैक लेपर्ड रखना चाहा था, लेकिन इसका संदर्भ एक राजनीतिक पार्टी से होने के कारण यह नाम बदल दिया गया। एमसीयू के अंतर्गत ब्लैक पैंथर की भूमिका निभाने वाले अभिनेता चैडविक बोजमैन की साल 2020 में कैंसर के कारण मृत्यु हो चुकी है। इसलिए निर्माताओं ने ब्लैक पैंथर को एक नया रूप दिया, जिसे फ़िल्म ब्लैक पैंथर के sequel Black Panther Wakanda Forever में देखा जा सकेगा, जो कि 11 नवंबर 2022 को रिलीज़ हो रही है। एवेंजर्स इन्फिनिटी वार में एक पुराने विलन की वापसी। Captain America the First Avengers में मुख्य विलन रेड स्कल को आखिरी बार इसी फ़िल्म में देखा गया था और इसकी उपस्थिति तब तक एक रहस्य बन बन रही जब तक कि बनी रही जब तक कि इसे सिनेमाघरों में फ़िल्म एवेंजर्स इन्फिनिटी वार में नहीं दिखाया गया था। एवेंजर्स इन्फिनिटी वार यूट्यूब पर सबसे ज़्यादा देखा जाने वाला हॉलीवुड मूवी ट्रेलर। यूट्यूब पर लॉन्च होने वाली फ़िल्म के ट्रेलर में एवेंजर्स इन्फिनिटी वार का ट्रेलर सबसे लोकप्रिय ट्रेलर बना हुआ है। यूट्यूब पर अब तक इससे 250 मिलियन से भी अधिक बार देखा जा चुका है। स्क्रिप्ट में न होते हुए भी एक डायलॉग बन गया मजाकिया। फ़िल्म एवेंजर्स इन्फिनिटी वार में एक दृश्य के दौरान टाइटन ग्रह पर कुछ सुपर हीरोज आपस में लड़ते हुए दिखाई देते हैं, जिसमें आयरन मैन, स्टार लॉर्ड और ड्रैक्स भी शामिल हैं। उसी दौरान तीनों में एक संवाद होता है, जिसमें स्टार लॉर्ड पूछता है कि गमोरा कहाँ है। इस पर आयरन मैन कहता है, कौन है गमोरा? मज़े की बात तब होती है जब ड्रैक्स कहता है कि क्यों है गमोरा। एक खुलासे में पता चलता है कि ड्रैक्स का डायलॉग तो फ़िल्म के स्क्रिप्ट में था ही नहीं।
लेकिन ड्रैक्स ने इस अंदाज ने दृश्यों को और भी मजाकिया बना दिया, जिस कारण निर्माताओं ने इसे फ़िल्म में शामिल कर लिया था। एवेंजर्स एंडगेम बॉक्स ऑफ़िस पर पहले वीकेंड में एक अरब डॉलर की कमाई करने वाली पहली फ़िल्म बनी। दुनिया भर में एवेंजर्स के प्रशंसकों की भारी संख्या के चलते एवेंजर्स फ्रेंचाइजी के अंतर्गत तीन फ़िल्मों ने अलग अलग एक अरब डॉलर से भी अधिक कमाई की थी, जो कि किसी मील के पत्थर से कम नहीं थी। लेकिन जब फ़िल्म के चौथे सीक्वल एवेंजर्स एंडगेम को लॉन्च किया गया, तब इस फ़िल्म ने महज पाँच दिनों के भीतर एंडगेम ने 1.2 अरब डॉलर की कमाई कर ली थी। आज एंडगेम दुनिया भर की दूसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली फ़िल्म बन चुकी है, जो कि जेम्स कैमरन के अवतार फ़िल्म के बाद आती है। इसके साथ ही एवेंजर्स एंडगेम मार्वल की सबसे लंबी फ़िल्म है, जिसकी रनिंग टाइम एक सौ इक्यासी मिनट है। इवांजलिन लिली और पॉल रड ने एक साथ की मार्वल के दो फ़िल्मों की शूटिंग। मार्वल का रिलीज़ शेड्यूल विस्तृत है, जिसमें कई बार एक ही समय के कई प्रोजेक्ट्स को फिल्माना पड़ता है, इसलिए कई मुख्य पात्रों को स्टोरी लाइन जोड़ते हुए सभी फ़िल्मों के बीच निरंतरता बनाए रखना पड़ता है। चूँकि film Ant-Man and the Wasp और एवेंजर्स एंडगेम रिलीज़ होने के लिए एक ही लाइन अप में थे, इसलिए दोनों फ़िल्मों की शूटिंग एक ही समय में होना स्वाभाविक था। इस बीच फ़िल्म के दो सुपर हीरो कैरेक्टर एंटमैन और द वास्प की भूमिका निभाने वाले कलाकारों इवांजलिन लिली और पॉल रड को अक्सर दोनों फ़िल्मों की शूटिंग के लिए उपस्थित रहना पड़ता था, जो कि उनके लिए वाकई में सबसे व्यस्त दौर था। आइए जानते हैं Thor The Dark World की कहानी के बारे में। इसकी कहानी की शुरुआत युगों पहले ओडिन के पिता बोर, डार्क एल्फ मलेकित के साथ संघर्ष करते हुए होती है, जो नौ लोकों पर एथर के नाम से जाना जाने वाला एक हथियार खोलना चाहता है। मलेकित की सेनाओं पर विजय प्राप्त करने के बाद कुर्सेद नामक संवर्धित योद्धाओं सहित स्वार्टलाइफहाइम के अपने घर की दुनिया पर बोर एक पत्थर के स्तंभ के भीतर एथर की सुरक्षा करता है। बोर के लिए अज्ञात मलेखित उनके लेफ्टिनेंट अल्ग्रिम और मुट्ठी भर डार्क एल्वेस निलंबित एनिमेशन में भाग जाते हैं। वर्तमान में अक्सार्ड में लोकी पृथ्वी पर अपने युद्ध अपराधों के लिए कैद है। इस बीच थॉर योद्धाओं फेडल, वोलस्टैग और सिप के साथ अपने कॉमरेड होगुन के घर वानाहीम पर लुटेरों को पीछे हटाता है। बिफ्रोस्ट के पुनर्निर्माण के बाद नौ स्थानों को शांत करने के लिए युद्ध में यह अंतिम लड़ाई है। दो साल पहले नष्ट किए गए रेनबो ब्रिज, जो दो साल पहले नष्ट हो गए थे, अगस्टियन जल्द ही सीखते हैं कि अपसरण एक दुर्लभ संरेखण नौ लोकों में से आसन्न है। जैसे जैसे घटना नज़दीक आती है, दुनिया को जोड़ने वाले पोर्टल यादृच्छिक रूप से प्रकट होते हैं। लंदन में एस्ट्रोफिजिस्ट डॉक्टर जेन फोस्टर और उनके इंटर्न डार्सी लेविस एक परित्यक्त कारखाने की यात्रा करते हैं, जहां ऐसे पोर्टल दिखाई दिए हैं जो उनके चारों ओर भौतिकी के नियमों को बाधित करते हैं। समूह से अलग होकर फोस्टर को दूसरी दुनिया में भेज दिया जाता है, जहां हेमडाल की निकट देखने वाली दृष्टि से परे एक वह एथर को अवशोषित करती है। हेमडाल थोर को सचेत करता है, उसे पृथ्वी पर ले जाता है। जब थोर को फोस्टर मिल जाता है तो वह अनजाने में एक अलौकिक शक्ति छोड़, छोड़ती है और थोर उसके साथ अक्सार्ड लौट जाता है। ओडिन एथर को पहचानते हुए चेतावनी देता है कि एथर न केवल फोस्टर को मार डालेगा बल्कि इसकी वापसी एक विनाशकारी भविष्यवाणी की शुरुआत करती है। मलेखित एथर की रिहाई से जागा अक्सार्ड पर हमला करता है। लड़ाई के दौरान मलेखित और अलग्रिम पोस्टर की खोज करते हैं, यह महसूस करते हुए कि उसमें एथर है। थोर की मां फ्रिगा को फोस्टर की रक्षा करते हुए घातक रूप से छुरा घोंपा गया है और मलेकित और एलिग्रिम को फोस्टर के बिना भागने के लिए मजबूर किया जाता है। ओडिन के अक्सार्ड को न छेड़ने न छोड़ने के आदेशों के बावजूद थोर अनिच्छा से लोकी की मदद लेता है, जो शॉर्ट लाइफ के एक गुप्त पोर्टल के बारे में जानता है, जहां वो अक्सार्ड से दूर मलेकित को लुभाने और सामना करने के लिए फोस्टर का उपयोग करेंगे। बदले में थोर ने अपनी मां की हत्या के लिए लोकी से मलेकित से बदला लेने का वादा किया। वोल्स स्टैग और सिफ अगास्टियन सैनिकों को रोक रहे हैं और फ्रेडल उनके भागने में मदद कर रहे हैं। थोर, लोकी और फोस्टर हेड स्टॉटलाइम के लिए वहां लोकी मलेखित को पोस्टर से एथर को बाहर निकालने के लिए चकमा देता है, लेकिन उजागर पदार्थ को नष्ट करने का थोर का प्रयास विफल हो जाता है। मले मालेखित एथर के साथ विलीन हो जाता है और अपने जहाज में छोड़ देता है, क्योंकि अलग्रिम को मारते समय लोकी को सूली पर चढ़ा दिया जाता है। थोर लोकी को अपनी बाहों में झुलाते हुए उसके पिता को उनके बलिदान के बारे में बताने का वादा करता है। बाद में थोर और फोस्टर ने पास की एक गुफा में एक और पोर्टल की खोज की और लंदन में लुइस और फोस्टर के संरक्षक डॉक्टर एरिक सेल्वी के साथ पुनर्निर्माण किया, जो पृथ्वी पर लोकी के हमले के, के दौरान हुए मानसिक आघात के कारण संक्षिप्त रूप से संस्थागत थे। वे सीखते हैं कि मलेखित ने ग्रीनविच में कन्वर्स के केंद्र में एथर को हटाकर डार्क एल्वेस के प्रभुत्व को बहाल करने की योजना बनाई है। थोर मलेखित को विभिन्न पोर्टलों और कई दुनियाओं के माध्यम से तब तक लड़ता है जब तक कि एक पोर्टल उन्हें अलग नहीं कर देता। मलेखित को पृथ्वी पर निर्विरोध छोड़ देता है। थोर अपने नासर साथियों की मदद करने के लिए समय पर लौटता है। मलेखित को स्वाट लाइफ के ले जाने के लिए अपने वैज्ञानिक उपकरणों का उपयोग करता है, जहां उसे अपने ही क्षतिग्रस्त जहाज से कुचल दिया जाता है। थोर अक्सार्ड लौटता है, जहां वह सिंहासन लेने के लिए ओडिन के प्रस्ताव को स्वीकार करता है और उसे लोकी के बलिदान के बारे में बताता है। जैसे ही वह निकलता है, ओडिन लोकी में बदल जाता है, जो जीवित है और ओडिन का प्रतिरूपण कर रहा है। एक मिड क्रेडिट दृश्य में वेल्स स्टैग और सिफ कलेक्टर के पास जाते हैं और एथर को उसकी देखभाल के लिए सौंपते हैं, यह टिप्पणी करते हुए कि अक्सार्ड में पहले से ही टेसरैक्ट के साथ दो इन्फिनिटी स्टोन्स को एक साथ पास रखना नासमझी होगी। जैसे ही वे चले जाते हैं, कलेक्टर अन्य पांच पत्थरों को हासिल करने की अपनी इच्छा बताता है। क्रेडिट के बाद के दृश्य में फोस्टर और थोर पृथ्वी पर फिर से मिलते हैं, जबकि लंदन में कहीं जोतुनहेम से एक ठंडा राक्षस गलती से अंतिम लड़ाई के दौरान पृथ्वी पर ले जाया जाता है, जो कि अभी भी आपे से बाहर है। थॉर 2011 की रिलीज से पहले अप्रैल 2011 में मार्वल स्टूडियोज के अध्यक्ष केविन फीगे ने कहा कि द एवेंजर्स, जो कि 2012 में आई थी, के बाद थॉर एक नए साहसिक कार्य में निकल निकल जाएगा। टिप्पणियां कह रही थी कि यह मेरे लिए एक तरह की खबर है, जहां मैं उनसे क्या कहूंगा है यह है कि मैं रोमांचित हूं कि वे इतने आश्वस्त हैं। मैं दर्शकों को यह बताने के लिए प्रतीक्षा करूंगा कि क्या कोई दूसरा होना चाहिए और फिर अगर यह एक अच्छी बातचीत है, हम सभी के लिए यह रोमांचकारी होगा। लेकिन मुझे यह मनाने के लिए आयरिश अंधविश्वासी रक्त मिला है कि थॉर दो होगा, लेकिन अगर मार्वल ऐसा कहता है तो मुझे लगता है कि यह सच होना चाहिए। फीज ने बाद में बताया कि सीक्वल की घोषणा करने से पहले मार्वल स्टूडियोज ने अनुमान लगाया होगा कि थॉर ने बॉक्स ऑफिस पर कितना अच्छा प्रदर्शन किया, लेकिन कहा, डॉन पाइने भाग दो के लिए कहानी के विचारों पर काम कर रहा है। हमारे पास केन के साथ आने वाले चर्चा के लिए कई विकल्प हैं वापस, लेकिन अभी फोकस पहले वाले पर है। डॉन धीरे धीरे लेकिन निश्चित रूप से इस बारे में सोच रहा है कि चरित्र को आगे कहां ले जाना है। क्या हम इतने भाग्यशाली हैं? जून 2011 में वॉल्ट डिज्नी स्टूडियोज ने 26 जुलाई 2013 को क्रिस हेमवर्थ के शीर्षक नायक के रूप में अपनी भूमिका को दोहराते हुए थोर सीक्वल के लिए रिलीज की तारीख निर्धारित की। यह भी बताया कि बर्नग निर्देशक के रूप में वापस नहीं आएंगे, लेकिन संभवतः एक उत्पादन क्षमता में शामिल होंगे। लॉस एंजल्स टाइम्स ने बर्नग के प्रस्थान के कारणों के रूप में एक विशेष प्रभाव, भारी महाकाव्य के लिए आवश्यक लंबी प्रतिबद्धता और स्क्रिप्ट प्रक्रिया को तुरंत शुरू करने के दबाव का हवाला दिया। हालांकि वह अगली कड़ी को निर्देशित करने के मौके से उत्साहित थे, बर्नग ने कहा, यह एक लंबा समय था और वे मेरे लिए सीधे दूसरे में वापस जाने के लिए बहुत तेज थे। यह एक सुखद अनुभव था और एक ऐसी फिल्म है जिस पर मुझे बहुत गर्व है। अगले दिन मार्वल ने अगली कड़ी की पटकथा लिखने के लिए पहली फिल्म के श्रेय लेखकों में से एक, पाइने को औपचारिक रूप से नियुक्त किया। अगस्त में ब्रायन किर्क ने थोर सीक्वल को निर्देशित करने के लिए शुरुआती बातचीत की। गेम ऑफ थ्रोन्स सहित एबीसीओ और शोटाइम और बीबीसी के लिए टेलीविजन श्रृंखलाओं का निर्देशन करने के बाद किर्क पहली बार एक बड़े बजट की मोशन पिक्चर का निर्देशन किए थे। सितंबर 2011 में टॉम हिडलस्टन ने पुष्टि की कि वह सीक्वल में वापसी करेंगे, यह अनुमान लगाते हुए कि फिल्म में लोकी को अपने किए की जिम्मेदारी लेनी होगी। पैटी जेनकिंस, मॉन्स्टर के निर्देशक और एमसी के द किलिंग के पायलट एपिसोड ने बातचीत के दौरान पैदा हुए संविदात्मक अटकलों के कारण किर्क ने गुजर जाने के बाद किर्क के गुजर जाने के बाद फिल्म को निर्देशक निर्देशित करने के लिए मार्वल स्टूडियोज और डिज्नी के साथ शुरुआती बातचीत में प्रवेश किया। बाद के महीने में फीगे ने कहा कि अगली कड़ी थोर को सचमुच दूसरी दुनिया में ले जाएगी और मुख्य रूप से उस चरित्र की यात्रा होगी, उसकी और जेन फोस्टर की, और कैसे उसके पिता के साथ नया गतिशील काम कर रहा है, साथ ही साथ क्या द नाइट वर्ड्स के लिए व्यापक दांव है। तेरह अक्टूबर 2011 को मार्वल ने पुष्टि की कि जेनकिंस सीक्वल का निर्देशन करेंगे और नताली पोर्टमैन स्टार के रूप में वापसी करेंगे। डिज्नी ने फिल्म की रिलीज की तारीख भी 15 नवंबर 2013 कर दी।
Thor the Dark World 2013 में बनी एक अमेरिकी सुपर हीरो फ़िल्म है, जो मार्वल कॉमिक्स किरदार थॉर पर आधारित है, जिसे मार्वल स्टूडियोज द्वारा उत्पादित किया गया है और Walt Disney Studios Motion Pictures द्वारा वितरित किया गया है। यह 2011 में आई थॉर फ़िल्म की अगली कड़ी है और मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स में आठवीं फ़िल्म है। इस फ़िल्म को एलन टेलर द्वारा निर्देशित किया गया था, जिसमें क्रिस्टोफर योस्ट ने पटकथा तैयार की और क्रिस्टोफर मार्क्स और स्टीफन मैकफली की लेखन टीम थी। इसमें क्रिस हेमवर्थ को थॉर के रूप में दर्शाया गया था। क्रिस के साथ इस फ़िल्म में Natalie Portman, Tom Hiddleston, Anthony Hopkins, Stellan Skarsgard, Idris Elba, Christopher Eccleston, Adewale Akinnuoye Agbaje, Kat Dennings, Ray Stevens, Zachary Levi, Tadanobu Asano, Jaimie Alexander और रेनो रूसे थे। Thor The Dark World में थार लोकी के साथ मिलकर डार्क एल्बम्स से ब्रह्मांड के नौ क्षेत्रों को बचाने के लिए लड़ता है। मैलेकिथ, जो ब्रह्मांड को अंधेरे में डुबकी लगाने का इरादा रखता है, डार्क एबल्स का नेतृत्व करता है। इस फ़िल्म को निर्देशित किया था एलन टेलर ने। इसके निर्माता थे केविन फाइगी। ये पटकथा थी क्रिस्टोफर योस्ट, क्रिस्टोफर मार्क्स और स्टीफन मैकफीली की। ये कहानी थी डॉन पैटन, जो कि लेखक हैं उनकी। ये आधारित है थॉर स्टैनली के द्वारा। इसमें अभिनेता थे जो हम आपको पहले ही बता चुके हैं। इसमें म्यूजिक दिया था ब्रायन टाइलर ने। इसका स्टूडियो था मार्वल स्टूडियो। इसके वितरक थे Walt Disney Studios Motion Pictures. ये रिलीज हुई थी अक्टूबर बाईस 2013 में और नवंबर आठ 2013 में अमेरिका में रिलीज हुई थी। इस यह फिल्म 112 मिनट लंबी है। ये भारत ये संयुक्त राज्य अमेरिका में रिलीज हुई थी, अंग्रेजी भाषा में रिलीज हुई थी। इस फिल्म की लागत 170 से दो सौ बहत्तर मिलियन, इसका कुल कारोबार 644.6 मिलियन बताई गई है और इसका कुल कारोबार 644.6 मिलियन बताई गई है। थार फ़िल्म का विकास डार्क वर्ल्ड अप्रैल 2011 में शुरू हुई थी, जब निर्माता केविन फेज ने क्रॉसओवर फ़िल्म द एवेंजर्स का पालन करने के लिए एक अनुक्रम की योजना की घोषणा की। जुलाई 2011 में थार के निर्देशक केनेथ ब्रनाघ ने परियोजना से अपना नाम वापस ले लिया। जनवरी 2012 में टेलर को निर्देशक बनाने से पहले ब्रायन किर्क और पेटी जेनकिंस को फ़िल्म निर्देशित करने के लिए सोचा गया था। अगस्त 2012 में एक्लेस्टन, डेनिक्स और अकिन्वे अग्जाबे को सहायक कलाकार कास्ट किया गया। प्रिंसिपल फोटोग्राफी सितंबर 2012 में सरे इंग्लैंड में आइसलैंड और लंदन में जारी होने वाली फिल्मांकन के साथ दिसंबर 2012 में शुरू होने से पहले शुरू हुई थी।
Thor The Dark World को पोस्ट प्रोडक्शन में थ्री में परिवर्तित कर दिया गया था। Thor The Dark World का प्रीमियर 22 अक्टूबर 2013 को लंदन में ओडेन लीसेस्टर स्क्वायर में किया गया था और संयुक्त राज्य अमेरिका में 8 नवंबर 2013 को रिलीज़ हुई थी। कई समीक्षकों ने इसे अपने दृश्य प्रभाव और प्रदर्शन विशेष रूप से हेम्सवर्थ और हिडलस्टन के लिए सराहना की, लेकिन इसकी कहानी, खलनायक और पेसिंग की आलोचना की। कई समीक्षकों ने इसे एमसीयू की सबसे कमज़ोर फ़िल्म घोषित कर दिया। यह फ़िल्म एक व्यावसायिक सफलता थी, जिसने दुनिया भर में 644 मिलियन से अधिक की कमाई की और इसे 2013 की दसवीं सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फ़िल्म बना दिया। इस कड़ी की तीसरी फ़िल्म थॉर रैग्नारॉक को 3 नवंबर 2017 को रिलीज़ किया गया था। कल्पों पहले ओडिन के पिता बोर डार्क एल्फ मलेकिथ के साथ संघर्ष करते हैं, जो ब्रह्मांड के नौ क्षेत्रों पर एथर के नाम से जाने वाले हथियार को उजागर करना चाहते थे। मलकित की सेनाओं पर विजय प्राप्त करने के बाद कुर्सेट नामक बड़े योद्धाओं सहित स्वार्टलफैहा के घर की दुनिया में बोर एक पत्थर के स्तंभ के भीतर एथर की रक्षा करता है। बोर के लिए अज्ञात मलेकित के साथ साथ उनके लेफ्टिनेंट अलीग्रीम और डार्क एल्फ के कुछ मुट्ठी निलंबित एनिमेशन में भाग गए। एमसीयू यानी मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स के अंतर्गत आने वाली सुपर हीरोज की फ़िल्म सीरीज़ दुनिया की सबसे सफलतम फ़िल्म सीरीज़ है, जिसकी हर फ़िल्म में शामिल सुपर हीरोज मेल हो या फीमेल सभी का कैरेक्टर एक से बढ़कर एक है। इसकी शुरुआत हुई थी साल 2008 में आई फ़िल्म आयरन मैन से। निर्माताओं ने इस सीरीज़ के तेईस फ़िल्मों से में सभी सुपर हीरोज को एक बेहतरीन कहानी देकर एक कड़ी में जोड़ा है। इस सीरीज़ की हर एक फ़िल्म में कुछ रोचक बातें हैं और हम इस आज की वीडियो में इससे जुड़े कुछ अनजाने तथ्यों के बारे में चर्चा करेंगे। अगर आप मार्वल के प्रशंसक हैं तो आपको पता होगा कि इसके फ़िल्मों की श्रृंखला कितनी अद्भुत है। इसके हर फ़िल्म में हर एक सुपर हीरो की अपनी कहानी है, जिन्हें तेरह वर्षों में बनाया गया है और एक एक कर दर्शकों के बीच लाया गया है। अंत में सभी फ़िल्मों को एक कड़ी में जोड़कर एक फ़िल्म एवेंजर्स एंड गेम से निष्कर्ष निकाला गया है। फ़िल्मों की इस श्रृंखला में जितने भी सुपर हीरो शामिल हैं, उन्हें ही एवेंजर्स नाम दिया गया है। उन्हीं एवेंजर्स से जुड़ी फ़िल्म के दृश्यों या रिलीजिंग या शूटिंग के दौरान कुछ रोचक और अजनबी बातें हैं, जिन्हें हम आज आपके साथ साझा करेंगे। मार्वल कॉमिक के महान लेखक स्टैन ली ने भूतकाल में अपने कई संघर्षों के बाद आयरन मैन को लॉन्च करने में सफलता पाई थी। आयरन मैन जो कि बाद में इस फ़िल्म रिलीज़ का सबसे स्मार्ट और दर्शकों का सबसे चहेता सुपर हीरो बनकर उभरा। इससे पहले पिछले कई दशकों में आयरन मैन और अन्य सुपर हीरोज़ पर कई फ़िल्में व सीरीज़ बन चुकी थी, लेकिन स्पाइडर मैन की फ़िल्म सीरीज़ के अलावा सभी फ़िल्मों को दर्शकों द्वारा नकारा जा चुका था। द अवेंजर्स पहली सफलतम फ़िल्म जिसने बिलियन में कदम रखा।
The Avengers Marvel Cinematic Universe की पहली फ़िल्म थी, जिसने दुनिया भर के सिनेमाघरों में एक बिलियन डॉलर से भी अधिक कमाई की थी। यह एक ऐसी फ़िल्म थी जिसने सुपर हीरो फ़िल्मों को एक नया आयाम दिया था। फ़िल्म की कहानी, एक्शन सीन, वीएफएक्स और कई सुपर हीरोज को एक साथ जुड़ना दर्शकों के लिए काफ़ी नया और रोमांचकारी साबित हुआ और इसे खूब पसंद किया गया था। मार्वल ने द एवेंजर्स में किया था रियल सुपर हीरो का उपयोग। मार्वल ने द एवेंजर्स में किया था रियल सुपर हीरो का उपयोग। जी हाँ, द एवेंजर्स फ़िल्म में असली सुपर हीरो का इस्तेमाल किया गया था, लेकिन वे कोई बिजली, आग या काल्पनिक शक्ति पैदा करने वाले नहीं, बल्कि वास्तविक दुनिया के बहादुर पुलिसकर्मी थे। फ़िल्म के एक दृश्य में जब न्यूयॉर्क शहर में एवेंजर्स का सामना उनके दुश्मनों से होता है, तब निर्देशकों ने उनकी मदद करने के लिए ओहियो राज्य से तीन सौ इक्यानवेवीं सैन्य पुलिस बल बटालियन के वास्तविक सदस्यों को शामिल किया था। हॉकआई कैरेक्टर की गंभीरता। मार्वल के अंतर्गत हॉकआई एजेंट क्लिंट बार्टन की भूमिका निभाने वाले अभिनेता जेरेमी रेनर ने इस कैरेक्टर को बहुत गंभीरता से लिया। उन्होंने स्पष्ट रूप से तीरंदाजी सीखी थी, इसलिए उनके अभिनय में खलनायकों पर चलने वाला तीर किसी पेशेवर से कम नहीं लगा। हल्क के चरित्र के लिए पहली पसंद था कोई और। वैसे तो 2018 में आई फ़िल्म द इनक्रेडिबल हल्क में ब्रूस बैनर द हल्क की भूमिका एडवर्ड नॉर्टन ने निभाई थी, जिन उनकी इसी प्रसिद्धि के कारण वह मार्वल की पहली पसंद थे। वही बात करें द इनक्रेडिबल हल्क के निर्देशक लुई लेट्रियल के अनुसार तो हल्क के किरदार में अभिनेता मार्क रफेलो ही बहुत पहले से फिट आते थे और बाद में चलकर ऐसा ही हुआ। ब्रूस बैनर हल्क की भूमिका में द एवेंजर्स और आगे की फ़िल्म के लिए मार्क ने नॉर्टन को रिप्लेस किया। देखा जाए तो हल्क की भूमिका में मार्क ने एक अलग ही छाप छोड़ी है। हल्क की भूमिका के लिए मार्क को मिली हॉलीवुड के सुपरस्टार आर डी जे से प्रोत्साहना। साल 2012 में जब द एवेंजर्स में ब्रूस बैनर द हल्क की भूमिका निभाने के लिए मार्क रफेलो को चुना गया, तब वह एक सुपर हीरो के रूप में किसी बड़ी बजट की फ़िल्म में अभिनय करने के लिए असहज महसूस कर रहे थे। उस समय हॉलीवुड के सुपरस्टार आर डी जे यानी रॉबर्ट डाउनी जूनियर ने उन्हें अभिनय करने के लिए प्रोत्साहित किया। क्योंकि वह मार्क के सबसे अच्छे दोस्त थे और खुद ही सुपर हीरो आयरन मैन की भूमिका निभा रहे थे। आयरन ने अपने दोस्त के लिए लिखा था कि Ruffalo let's go, let's do this. Spiderman के नाम में हाइफन का उपयोग। राइटर स्टैन ली ने स्पाइडरमैन के नाम में हाइफोन लगाया। ऐसा इसलिए किया गया क्योंकि और क्योंकि सुपरमैन और स्पाइडरमैन दोनों ही एक जैसे नाम बन जाते हैं, जो पहली बार तेज नज़र में पढ़ने पर दर्शकों के लिए संशय पैदा कर सकते हैं। जर्मनी के कुछ छोटे थिएटर्स में हुआ था एवेंजर्स राज ऑफ अल्ट्रॉन का विरोध। साल 2014 में जब film Avengers Age of Ultron दुनिया भर में रिलीज हुई, तब जर्मनी के कुछ शहरों में थिएटर्स में इसका विरोध हुआ। ऐसा इसलिए हुआ था क्योंकि डिज्नी बॉक्स ऑफिस पर टिकटों की बिक्री का तिरपन प्रतिशत मुनाफा चाहता था, जो कि पारंपरिक 47.7 प्रतिशत की तुलना में अधिक था। हालाँकि यह संख्या में बहुत बड़ा अंतर नहीं लग सक, लग सकता, लेकिन जर्मनी के कुछ छोटे थिएटर्स के लिए कमाई में एक बड़ा अंतर ज़रूर था, इसलिए उस समय उन्होंने इस फ़िल्म को स्क्रीन नहीं दिया। बोर होने से बचने के लिए सितारों ने खेला बोगल। फ़िल्म की शूटिंग के समय लगता है जैसे कि किसी दृश्य को दिखाने के लिए सेट व लाइटिंग में समायोजन करना और उसके बाद दूसरे दृश्य के लिए दूसरा सेट व लाइटिंग। ऐसे में एवेंजर्स के सितारों को देर तक नए शॉट के लिए इंतज़ार करना पड़ता था। इस दौरान कैप्टन अमेरिका स्टीव रॉजर्स की भूमिका निभाने वाले अभिनेता क्रिस इवांस ने बताया कि उन्होंने खुद को उबने से रोकने के लिए और भी अन्य कलाकारों, जो कि उनके दोस्त भी थे, के साथ बोगल गेम खूब खेला है। द एवेंजर्स फ़िल्म को अंतरिक्ष में दिखाया गया। अंतरिक्ष जहाँ कई सितारे चमकते हैं, वहीं कुछ चुनिंदा दर्शकों ने द एवेंजर्स की स्क्रीनिंग के दौरान धरती के सितारों को देखा और वे दर्शक थे अंतरिक्ष यात्री। अंतरिक्ष में ह्यूस्टन में नासा के मिशन कंट्रोल में पृथ्वी की परिक्रमा करने वाले अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन को द एवेंजर्स फ़िल्म की एक डिजिटल प्रति भेजी। उस समय आईएसएस में मौजूद अंतरिक्ष यात्रियों को इस फ़िल्म को देखने का दुर्लभ अवसर मिला था। बताते चले कि द एवेंजर्स फ़िल्म के कुछ हिस्सों को नासा में भी फिल्माया गया था और शायद यही कारण था कि इस फ़िल्म को अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन में भी दिखाया गया है। स्कॉटलेस बीच और क्विकसिल्वर की उत्पत्ति को बदला गया था। कॉमिक किताबों में स्कॉटलेस चा और क्विकसिल्वर ने एक्स-मेन के कैरेक्टर मैग्नेटो को उनकी खलनायकी में सहायता की थी, लेकिन फ़िल्म स्टूडियो के कुछ अधिकारों के कारण एक्स-मेन अन्य मार्वल संस्थाओं से अलग हो गए। इस कारण से एवेंजर्स एज ऑफ़ अल्ट्रॉन के निर्माता टीम ने वांडा मैक्सिमम, वाडला मैक्सिमम और स्कॉटलेस और पिएत्रो मैक्सिमॉफ क्विकसिल्वर को एक अलग मूल कहानी दी थी। इस फ़िल्म में वांडा स्कॉटलेस एस की भूमिका में एलिजाबेथ ओल्सेन और पिएत्रो क्विकसिल्वर की भूमिका में आरोन टेलर जॉनसन नज़र आए हैं। कैप्टन अमेरिका सिविल वार के दौरान क्रिस इवांस हुए थे चोटिल। Film Captain America Civil War के सह निर्देशक जो रूसो ने बताया था कि फ़िल्म का सबसे शक्तिशाली शॉट था स्टीव रॉजर्स का अपने हाथों से एक हेलीकॉप्टर को उड़ान भरने से रोकना। इस शॉट को फ़िल्म के पहले टीजर ट्रेलर में भी दिखाया गया था। इस सीन को शूट करने से पहले क्रिस इवांस ने शारीरिक शारीरिक रूप से चरित्र को वास्तविक रूप देने के लिए जिम में बहुत मेहनत की थी। बाद में फ़िल्म का यह दृश्य काफ़ी शानदार साबित हुआ था, लेकिन क्रिस ने शूटिंग के समय इसे फिल्माते हुए अपनी बांह में मांसपेशियों को घायल कर लिया था।
ब्लैक पैंथर का नाम बाद में चुना गया। मार्वल ने ब्लैक पैंथर का नाम सबसे पहले ब्लैक लेपर्ड रखना चाहा था, लेकिन इसका संदर्भ एक राजनीतिक पार्टी से होने के कारण यह नाम बदल दिया गया। एमसीयू के अंतर्गत ब्लैक पैंथर की भूमिका निभाने वाले अभिनेता चैडविक बोजमैन की साल 2020 में कैंसर के कारण मृत्यु हो चुकी है, इसलिए निर्माताओं ने ब्लैक पैंथर को एक नया रूप दिया, जिसे फ़िल्म ब्लैक पैंथर के sequel Black Panther Wakanda Forever में देखा जा सकेगा, जो कि 11 नवंबर 2022 को रिलीज़ हो रही है। एवेंजर्स इन्फिनिटी वार में एक पुराने विलन की वापसी। Captain America the First Avengers में मुख्य विलन रेड स्कल को आखिरी बार इसी फ़िल्म में देखा गया था और इसकी उपस्थिति तब तक एक रहस्य बन बन रही जब तक कि, बनी रही जब तक कि इसे सिनेमाघरों में फ़िल्म एवेंजर्स इन्फिनिटी वार में नहीं दिखाया गया था। एवेंजर्स इन्फिनिटी वार यूट्यूब पर सबसे ज़्यादा देखा जाने वाला हॉलीवुड मूवी ट्रेलर। यूट्यूब पर लॉन्च होने वाली फ़िल्म के ट्रेलर में एवेंजर्स इन्फिनिटी वार का ट्रेलर सबसे लोकप्रिय ट्रेलर बना हुआ है। यूट्यूब पर अब तक इससे 250 मिलियन से भी अधिक बार देखा जा चुका है। स्क्रिप्ट में न होते हुए भी एक डायलॉग बन गया मजाकिया। फ़िल्म एवेंजर्स इन्फिनिटी वार में एक दृश्य के दौरान टाइटन ग्रह पर कुछ सुपर हीरोज आपस में लड़ते हुए दिखाई देते हैं, जिसमें आयरन मैन, स्टार लॉर्ड और ड्रैक्स भी शामिल हैं। उसी दौरान तीनों में एक संवाद होता है, जिसमें स्टार लॉर्ड पूछता है कि गमोरा कहाँ है। इस पर आयरन मैन कहता है, कौन है गमोरा? मज़े की बात तब होती है जब ड्रैक्स कहता है कि क्यों है गमोरा। एक खुलासे में पता चलता है कि ड्रैक्स का डायलॉग तो फ़िल्म के स्क्रिप्ट में था ही नहीं, लेकिन ड्रैक्स ने इस अंदाज ने दृश्यों को और भी मजाकिया बना दिया, जिस कारण निर्माताओं ने इसे फ़िल्म में शामिल कर लिया था। एवेंजर्स एंडगेम बॉक्स ऑफ़िस पर पहले वीकेंड में एक अरब डॉलर की कमाई करने वाली पहली फ़िल्म बनी। दुनिया भर में एवेंजर्स के प्रशंसकों की भारी संख्या के चलते एवेंजर्स फ्रेंचाइजी के अंतर्गत तीन फ़िल्मों ने अलग अलग एक अरब डॉलर से भी अधिक कमाई की थी, जो कि किसी मील के पत्थर से कम नहीं थी। लेकिन जब फ़िल्म के चौथे सीक्वल एवेंजर्स एंडगेम को लॉन्च किया गया, तब इस फ़िल्म ने महज पाँच दिनों के भीतर एंडगेम ने 1.2 अरब डॉलर की कमाई कर ली थी। आज एंडगेम दुनिया भर की दूसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली फ़िल्म बन चुकी है, जो कि जेम्स कैमरन के अवतार फ़िल्म के बाद आती है। इसके साथ ही एवेंजर्स एंडगेम मार्वल की सबसे लंबी फ़िल्म है, जिसकी रनिंग टाइम एक सौ इक्यासी मिनट है। इवांजलिन लिली और पॉल रड ने एक साथ की मार्वल के दो फ़िल्मों की शूटिंग। मार्वल का रिलीज़ शेड्यूल विस्तृत है, जिसमें कई बार एक ही समय के कई प्रोजेक्ट्स को फिल्माना पड़ता है, इसलिए कई मुख्य पात्रों को स्टोरी लाइन जोड़ते हुए सभी फ़िल्मों के बीच निरंतरता बनाए रखना पड़ता है। चूँकि film Ant Man and the Wasp और एवेंजर्स एंडगेम रिलीज़ होने के लिए एक ही लाइन अप में थे, इसलिए दोनों फ़िल्मों की शूटिंग एक ही समय में होना स्वाभाविक था। इस बीच फ़िल्म के दो सुपर हीरो कैरेक्टर एंटमैन और द वास्प की भूमिका निभाने वाले कलाकारों इवांजलिन लिली और पॉल रड को अक्सर दोनों फ़िल्मों की शूटिंग के लिए उपस्थित रहना पड़ता था, जो कि उनके लिए वाकई में सबसे व्यस्त दौर था। आइए जानते हैं Thor The Dark World की कहानी के बारे में।
इसकी कहानी की शुरुआत युगों पहले ओडिन के पिता बोर, डार्क एल्फ मलेकित के साथ संघर्ष करते हुए होती है, जो नौ लोकों पर एथर के नाम से जाना जाने वाला एक हथियार खोलना चाहता है। मलेकित की सेनाओं पर विजय प्राप्त करने के बाद कुर्सेद नामक संवर्धित योद्धाओं सहित स्वार्टलाइफहाइम के अपने घर की दुनिया पर बोर एक पत्थर के स्तंभ के भीतर एथर की सुरक्षा करता है। बोर के लिए अज्ञात मलेखित उनके लेफ्टिनेंट अलग्रिम और मुट्ठी भर डार्क एल्वेस निलंबित एनिमेशन में भाग जाते हैं। वर्तमान में अक्सार्ड में लोकी पृथ्वी पर अपने युद्ध अपराधों के लिए कैद है। इस बीच थॉर योद्धाओं फ्रेडल, वोल्स्टैग और सिप के साथ अपने कॉमरेड होगुन के घर वानाहीम पर लुटेरों को पीछे हटाता है। बिफ्रोस्ट के पुनर्निर्माण के बाद नौ स्थानों को शांत करने के लिए युद्ध में यह अंतिम लड़ाई है। दो साल पहले नष्ट किए गए रेनबो ब्रिज, जो दो साल पहले नष्ट हो गए थे, अगस्टियन जल्द ही सीखते हैं कि अपसरण एक दुर्लभ संरेखण नौ लोकों में से आसन्न है। जैसे जैसे घटना नज़दीक आती है, दुनिया को जोड़ने वाले पोर्टल यादृच्छिक रूप से प्रकट होते हैं। लंदन में एस्ट्रोफिजिस्ट डॉक्टर जेन फोस्टर और उनके इंटर्न डार्सी लेविस एक परित्यक्त कारखाने की यात्रा करते हैं, जहां ऐसे पोर्टल दिखाई दिए हैं जो उनके चारों ओर भौतिकी के नियमों को बाधित करते हैं। समूह से अलग होकर फोस्टर को दूसरी दुनिया में भेज दिया जाता है, जहां हेमडाल की निकट देखने वाली दृष्टि से परे एक वह एथर को अवशोषित करती है। हेमडाल थोर को सचेत करता है, उसे पृथ्वी पर ले जाता है। जब थोर को फोस्टर मिल जाता है तो वह अनजाने में एक अलौकिक शक्ति छोड़ छोड़ती है और थोर उसके साथ अक्सार्ड लौट जाता है। ओडिन एथर को पहचानते हुए चेतावनी देता है कि एथर न केवल फोस्टर को मार डालेगा बल्कि इसकी वापसी एक विनाशकारी भविष्यवाणी की शुरुआत करती है। मलेकित एथर की रिहाई से जागा अक्सार्ड पर हमला करता है। लड़ाई के दौरान मलेखित और अलग्रिम पोस्टर की खोज करते हैं, यह महसूस करते हुए कि उसमें एथर है। थोर की मां फ्रिगा को फोस्टर की रक्षा करते हुए घातक रूप से छुरा घोंपा गया है और मलेकित और एलग्रिम को फोस्टर के बिना भागने के लिए मजबूर किया जाता है। ओडिन के अक्सार्ड को न छेड़ने न छोड़ने के आदेशों के बावजूद थोर अनिच्छा से लोकी की मदद लेता है, जो शॉर्ट लाइफ के एक गुप्त पोर्टल के बारे में जानता है, जहां वो अक्सार्ड से दूर मलेकित को लुभाने और सामना करने के लिए फोस्टर का उपयोग करेंगे। बदले में थोर ने अपनी मां की हत्या के लिए लोकी से मलेकित से बदला लेने का वादा किया। वोल्सटैग और सिफ अगास्टियन सैनिकों को रोक रहे हैं और फ्रेडल उनके भागने में मदद कर रहे हैं। थोर, लोकी और फोस्टर हेड स्टॉटलाइम के लिए वहां लोकी मलेकित को पोस्टर से एथर को बाहर निकालने के लिए चकमा देता है, लेकिन उजागर पदार्थ को नष्ट करने का थोर का प्रयास विफल हो जाता है। मले मालेकित एथर के साथ विलीन हो जाता है और अपने जहाज में छोड़ देता है, क्योंकि अलग्रिम को मारते समय लोकी को सूली पर चढ़ा दिया जाता है।
थोर लोकी को अपनी बाहों में झुलाते हुए उसके पिता को उनके बलिदान के बारे में बताने का वादा करता है। बाद में थॉर और फोस्टर ने पास की एक गुफा में एक और पोर्टल की खोज की और लंदन में लुईस और फोस्टर के संरक्षक डॉक्टर एरिक सेल्विग के साथ पुनर्निर्माण किया, जो पृथ्वी पर लोकी के हमले के, के दौरान हुए मानसिक आघात के कारण संक्षिप्त रूप से संस्थागत थे। वे सीखते हैं कि मलेखित ने ग्रीनविच में कन्वर्स के केंद्र में एथर को हटाकर डार्क एल्वेस के प्रभुत्व को बहाल करने की योजना बनाई है। थोर मलेखित को विभिन्न पोर्टलों और कई दुनियाओं के माध्यम से तब तक लड़ता है जब तक कि एक पोर्टल उन्हें अलग नहीं कर देता। मलेखित को पृथ्वी पर निर्विरोध छोड़ देता है। थोर अपने नॉर्स साथियों की मदद करने के लिए समय पर लौटता है। मलेखित को स्वार्टलाइफ के ले जाने के लिए अपने वैज्ञानिक उपकरणों का उपयोग करता है, जहां उसे अपने ही क्षतिग्रस्त जहाज से कुचल दिया जाता है। थोर असगार्ड लौटता है, जहां वह सिंहासन लेने के लिए ओडिन के प्रस्ताव को स्वीकार करता है और उसे लोकी के बलिदान के बारे में बताता है। जैसे ही वह निकलता है, ओडिन लोकी में बदल जाता है, जो जीवित है और ओडिन का प्रतिरूपण कर रहा है। एक मिड क्रेडिट दृश्य में वेल्स स्टैग और सिफ कलेक्टर के पास जाते हैं और एथर को उसकी देखभाल के लिए सौंपते हैं, यह टिप्पणी करते हुए कि असगार्ड में पहले से ही टेसरैक्ट के साथ दो इन्फिनिटी स्टोन्स को एक साथ पास रखना नासमझी होगी। जैसे ही वे चले जाते हैं, कलेक्टर अन्य पांच पत्थरों को हासिल करने की अपनी इच्छा बताता है। क्रेडिट के बाद के दृश्य में फोस्टर और थोर पृथ्वी पर फिर से मिलते हैं, जबकि लंदन में कहीं जोतुनहेम से एक ठंडा राक्षस गलती से अंतिम लड़ाई के दौरान पृथ्वी पर ले जाया जाता है, जो कि अभी भी आपे से बाहर है। थॉर 2011 की रिलीज से पहले अप्रैल 2011 में मार्वल स्टूडियोज के अध्यक्ष केविन फीगे ने कहा कि द एवेंजर्स, जो कि 2012 में आई थी, के बाद थॉर एक नए साहसिक कार्य में निकल निकल जाएगा। टिप्पणियां कह रही थी कि यह मेरे लिए एक तरह की खबर है, जहां मैं उनसे क्या कहूंगा है यह है कि मैं रोमांचित हूं कि वे इतने आश्वस्त हैं। मैं दर्शकों को यह बताने के लिए प्रतीक्षा करूंगा कि क्या कोई दूसरा होना चाहिए और फिर अगर यह एक अच्छी बातचीत है, हम सभी के लिए रोमांचकारी होगा। लेकिन मुझे यह मनाने के लिए आयरिश अंधविश्वासी रक्त मिला है कि थॉर दो होगा, लेकिन अगर मार्वल ऐसा कहता है तो मुझे लगता है कि यह सच होना चाहिए। फीज ने बाद में बताया कि सीक्वल की घोषणा करने से पहले मार्वल स्टूडियोज ने अनुमान लगाया होगा कि थॉर ने बॉक्स ऑफिस पर कितना अच्छा प्रदर्शन किया, लेकिन कहा, डॉन पाइने भाग दो के लिए कहानी के विचारों पर काम कर रहा है। हमारे पास केन के साथ आने वाले चर्चा के लिए कई विकल्प हैं वापस, लेकिन अभी फोकस पहले वाले पर है। डॉन धीरे धीरे लेकिन निश्चित रूप से इस बारे में सोच रहा है कि चरित्र को आगे कहां ले जाना है। क्या हम इतने भाग्यशाली हैं? जून 2011 में वॉल्ट डिज्नी स्टूडियोज ने 26 जुलाई 2013 को क्रिस हेमवर्थ के शीर्षक नायक के रूप में अपनी भूमिका को दोहराते हुए थोर सीक्वल के लिए रिलीज की तारीख निर्धारित की। यह भी बताया कि बर्नक निर्देशक के रूप में वापस नहीं आएँगे, लेकिन संभवतः एक उत्पादन क्षमता में शामिल होंगे। लॉस एंजिल्स टाइम्स ने बर्नक के प्रस्थान के कारणों के रूप में एक विशेष प्रभाव, भारी महाकाव्य के लिए आवश्यक लंबी प्रतिबद्धता और स्क्रिप्ट प्रक्रिया को तुरंत शुरू करने के दबाव का हवाला दिया। हालाँकि वह अगली कड़ी को निर्देशित करने के मौके से उत्साहित थे। बर्नक ने कहा, यह एक लंबा समय था और वे मेरे लिए सीधे दूसरे में वापस जाने के लिए बहुत तेज थे। यह एक सुखद अनुभव था और एक ऐसी फ़िल्म है जिस पर मुझे बहुत गर्व है। अगले दिन मार्वल ने अगली कड़ी की पटकथा लिखने के लिए पहली फ़िल्म के श्रेय लेखकों में से एक, पाइने को औपचारिक रूप से नियुक्त किया। अगस्त में ब्रायन किर्क ने थोर सीक्वल को निर्देशित करने के लिए शुरुआती बातचीत की। गेम ऑफ़ थ्रोन्स सहित एबीसीओ और शोटाइम और बीबीसी के लिए टेलीविज़न श्रृंखलाओं का निर्देशन करने के बाद किर्क पहली बार एक बड़े बजट की मोशन पिक्चर का निर्देशन किए थे। सितंबर 2011 में टॉम हिडलस्टन ने पुष्टि की कि वह सीक्वल में वापसी करेंगे, यह अनुमान लगाते हुए कि फ़िल्म में लोकी को अपने किए की ज़िम्मेदारी लेनी होगी। पैटी जेनकिंस, मॉन्स्टर के निर्देशक और एमसी के द किलिंग के पायलट एपिसोड ने बातचीत के दौरान पैदा हुए संविदात्मक अटकलों के कारण किर्क ने गुजर जाने के बाद किर्क के गुजर जाने के बाद फ़िल्म को निर्देशक निर्देशित करने के लिए मार्वल स्टूडियोज और डिज्नी के साथ शुरुआती बातचीत में प्रवेश किया। बाद के महीने में फीगे ने कहा कि अगली कड़ी थोर को सचमुच दूसरी दुनिया में ले जाएगी और मुख्य रूप से उस चरित्र की यात्रा होगी, उसकी और जेन फोस्टर की, और कैसे उसके पिता के साथ नया गतिशील काम कर रहा है, साथ ही साथ क्या द नाइट वर्ड्स के लिए व्यापक दांव है। तेरह अक्टूबर 2011 को मार्वल ने पुष्टि की कि जेनकिंस सीक्वल का निर्देशन करेंगे और नताली पोर्टमैन स्टार के रूप में वापसी करेंगे। डिज्नी ने फ़िल्म की रिलीज़ की तारीख भी 15 नवंबर 2013 कर दी। Thor The Dark World 2013 में बनी एक अमेरिकी सुपर हीरो फ़िल्म है, जो मार्वल कॉमिक्स किरदार थॉर पर आधारित है, जिसे मार्वल स्टूडियोज द्वारा उत्पादित किया गया है और Walt Disney Studios Motion Pictures द्वारा वितरित किया गया है। यह 2011 में आई थॉर फ़िल्म की अगली कड़ी है और मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स में आठवीं फ़िल्म है। इस फ़िल्म को एलन टेलर द्वारा निर्देशित किया गया था, जिसमें क्रिस्टोफर योस्ट ने पटकथा तैयार की और क्रिस्टोफर मार्क्स और स्टीफन मैकफली की लेखन टीम थी। इसमें क्रिस हेमवर्थ को थॉर के रूप में दर्शाया गया था। क्रिस के साथ इस फ़िल्म में Natalie Portman, Tom Hiddleston, Anthony Hopkins, Stellan Skarsgard, Idris Elba, Christopher Eccleston, Adewale Akinnuoye Agbaje, Kat Dennings, Ray Stevens, Zachary Levi, Tadanobu Asano, Jaimie Alexander और रेनो रूसे थे। Thor The Dark World में थॉर लोकी के साथ मिलकर डार्क एल्बम्स से ब्रह्मांड के नौ क्षेत्रों को बचाने के लिए लड़ता है।
मैलेकिथ, जो ब्रह्मांड को अंधेरे में डुबकी लगाने का इरादा रखता है, डार्क एवल्स का नेतृत्व करता है। इस फ़िल्म को निर्देशित किया था एलन टेलर ने। इसके निर्माता थे केविन फाइगी। ये पटकथा थी क्रिस्टोफर योस्ट, क्रिस्टोफर मार्क्स और स्टीफन मैकफीली की। ये कहानी थी डॉन पैटन, जो कि लेखक हैं उनकी। यह आधारित है थॉर स्टैनली के द्वारा। इसमें अभिनेता थे जो हम आपको पहले ही बता चुके हैं। इसमें म्यूजिक दिया था ब्रायन टाइलर ने। इसका स्टूडियो था मार्वल स्टूडियो। इसके वितरक थे Walt Disney Studios Motion Pictures. ये रिलीज हुई थी अक्टूबर बाईस दो हज़ार तेरह में और नवंबर आठ दो हज़ार तेरह में अमेरिका में रिलीज हुई थी। इस यह फिल्म 112 मिनट लंबी है। ये भारत ये संयुक्त राज्य अमेरिका में रिलीज हुई थी, अंग्रेजी भाषा में रिलीज हुई थी। इस फिल्म की लागत 170 से दो सौ बहत्तर मिलियन, इसका कुल कारोबार 644.6 मिलियन बताई गई है और इसका कुल कारोबार 644.6 मिलियन बताई गई है। थार फिल्म का विकास डार्क वर्ल्ड अप्रैल 2011 में शुरू हुई थी, जब निर्माता केविन फेज ने क्रॉसओवर फ़िल्म द एवेंजर्स का पालन करने के लिए एक अनुक्रम की योजना की घोषणा की। जुलाई 2011 में थार के निर्देशक केनेथ ब्रनाघ ने परियोजना से अपना नाम वापस ले लिया। जनवरी 2012 में टेलर को निर्देशक बनाने से पहले ब्रायन किर्क और पेटी जेनकिंस को फ़िल्म निर्देशित करने के लिए सोचा गया था। अगस्त 2012 में एक्लेस्टन डेनिक्स और अकिन्वे अग्जाबे को सहायक कलाकार कास्ट किया गया। प्रिंसिपल फोटोग्राफी सितंबर 2012 में सरे इंग्लैंड में आइसलैंड और लंदन में जारी होने वाली फिल्मांकन के साथ दिसंबर 2012 में शुरू होने से पहले शुरू हुई थी। Thor The Dark World को पोस्ट प्रोडक्शन में थ्री डी में परिवर्तित कर दिया गया था। Thor The Dark World का प्रीमियर 22 अक्टूबर 2013 को लंदन में ओडेन लीसेस्टर स्क्वायर में किया गया था और संयुक्त राज्य अमेरिका में 8 नवंबर 2013 को रिलीज हुई थी। कई समीक्षकों ने इसे अपने दृश्य प्रभाव और प्रदर्शन विशेष रूप से हेम्सवर्थ और हिडलस्टन के लिए सराहना की, लेकिन इसकी कहानी, खलनायक और पेसिंग की आलोचना की। कई समीक्षकों ने इसे एमसीयू की सबसे कमज़ोर फ़िल्म घोषित कर दिया। यह फ़िल्म एक व्यावसायिक सफलता थी, जिसने दुनिया भर में 644 मिलियन से अधिक की कमाई की और इसे 2013 की दसवीं सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फ़िल्म बना दिया। इस कड़ी की तीसरी फ़िल्म थॉर रैग्नारोक को 3 नवंबर 2017 को रिलीज़ किया गया था। कल्पों पहले ओडिन के पिता बोर डार्क एल्फ मलेकिथ के साथ संघर्ष करते हैं, जो ब्रह्मांड के नौ क्षेत्रों पर एथर के नाम से जाने वाले हथियार को उजागर करना चाहते थे। मलकित की सेनाओं पर विजय प्राप्त करने के बाद क्रुसेड नामक बड़े योद्धाओं सहित स्वार्टलफैहा के घर की दुनिया में बोर एक पत्थर के स्तंभ के भीतर एथर की रक्षा करता है। बोर के लिए अज्ञात मलेकित के साथ साथ उनके लेफ्टिनेंट अलीग्रीम और डार्क एल्फ के कुछ मुट्ठी निलंबित एनिमेशन में भाग गए। एमसीयू यानी मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स के अंतर्गत आने वाली सुपर हीरोज की फ़िल्म सीरीज़ दुनिया की सबसे सफलतम फ़िल्म सीरीज़ है, जिसकी हर फ़िल्म में शामिल सुपर हीरोज मेल हो या फीमेल सभी का कैरेक्टर एक से बढ़कर एक है।
इसकी शुरुआत हुई थी साल 2008 में आई फ़िल्म आयरन मैन से। निर्माताओं ने इस सीरीज़ के तेईस फ़िल्मों से में सभी सुपर हीरोज़ को एक बेहतरीन कहानी देकर एक कड़ी में जोड़ा है। इस सीरीज़ की हर एक फ़िल्म में कुछ रोचक बातें हैं और हम इस आज की वीडियो में इससे जुड़े कुछ अनजाने तथ्यों के बारे में चर्चा करेंगे। अगर आप मार्वल के प्रशंसक हैं तो आपको पता होगा कि इसके फ़िल्मों की श्रृंखला कितनी अद्भुत है। इसके हर फ़िल्म में हर एक सुपर हीरो की अपनी कहानी है, जिन्हें तेरह वर्षों में बनाया गया है और एक एक कर दर्शकों के बीच लाया गया है। अंत में सभी फ़िल्मों को एक कड़ी में जोड़कर एक फ़िल्म एवेंजर्स एंड गेम से निष्कर्ष निकाला गया है। फ़िल्मों की इस श्रृंखला में जितने भी सुपर हीरो शामिल हैं, उन्हें ही एवेंजर्स नाम दिया गया है। उन्हीं एवेंजर्स से जुड़ी फ़िल्म के दृश्यों या रिलीजिंग या शूटिंग के दौरान कुछ रोचक और अजनबी बातें हैं, जिन्हें हम आज आपके साथ साझा करेंगे। मार्वल कॉमिक के महान लेखक स्टैन ली ने भूतकाल में अपने कई संघर्षों के बाद आयरन मैन को लॉन्च करने में सफलता पाई थी। आयरन मैन जो कि बाद में इस फ़िल्म रिलीज़ का सबसे स्मार्ट और दर्शकों का सबसे चहेता सुपर हीरो बनकर उभरा। इससे पहले पिछले कई दशकों में आयरन मैन और अन्य सुपर हीरोज़ पर कई फ़िल्में व सीरीज़ बन चुकी थी, लेकिन स्पाइडरमैन की फ़िल्म सीरीज़ के अलावा सभी फ़िल्मों को दर्शकों द्वारा नकारा जा चुका था। द अवेंजर्स पहली सफलतम फ़िल्म जिसने बिलियन में कदम रखा। The Avengers Marvel Cinematic Universe की पहली फ़िल्म थी जिसने दुनिया भर के सिनेमाघरों में एक बिलियन डॉलर से भी अधिक कमाई की थी। यह एक ऐसी फ़िल्म थी जिसने सुपर हीरो फ़िल्मों को एक नया आयाम दिया था। फ़िल्म की कहानी, एक्शन सीन, वीएफएक्स और कई सुपर हीरोज को एक साथ जुड़ना दर्शकों के लिए काफ़ी नया और रोमांचकारी साबित हुआ और इसे खूब पसंद किया गया था। मार्वल ने द एवेंजर्स में किया था रियल सुपर हीरो का उपयोग। मार्वल ने द एवेंजर्स में किया था रियल सुपर हीरो का उपयोग। जी हाँ, द एवेंजर्स फ़िल्म में असली सुपर हीरो का इस्तेमाल किया गया था, लेकिन वे कोई बिजली, आग या काल्पनिक शक्ति पैदा करने वाले नहीं, बल्कि वास्तविक दुनिया के बहादुर पुलिसकर्मी थे। फ़िल्म के एक दृश्य में जब न्यूयॉर्क शहर में एवेंजर्स का सामना उनके दुश्मनों से होता है, तब निर्देशकों ने उनकी मदद करने के लिए ओहियो राज्य से तीन सौ इक्यानवेवीं सैन्य पुलिस बल बटालियन के वास्तविक सदस्यों को शामिल किया था। हॉकआई कैरेक्टर की गंभीरता। मार्वल के अंतर्गत हॉकआई एजेंट क्लिंट बार्टन की भूमिका निभाने वाले अभिनेता जेरेमी रेनर ने इस कैरेक्टर को बहुत गंभीरता से लिया। उन्होंने स्पष्ट रूप से तीरंदाजी सीखी थी, इसलिए उनके अभिनय में खलनायकों पर चलने वाला तीर किसी पेशेवर से कम नहीं लगा। हल्क के चरित्र के लिए पहली पसंद था कोई और। वैसे तो 2018 में आई फ़िल्म द इनक्रेडिबल हल्क में ब्रूस बैनर द हल्क की भूमिका एडवर्ड नॉर्टन ने निभाई थी।
जिन उनकी इसी प्रसिद्धि के कारण वह मार्वल की पहली पसंद थे। वही बात करें द इनक्रेडिबल हल्क के निर्देशक लुई लेट्रियल के अनुसार तो हल्क के किरदार में अभिनेता मार्क रफेलो ही बहुत पहले से फिट आते थे और बाद में चलकर ऐसा ही हुआ। ब्रूस बैनर हल्क की भूमिका में द एवेंजर्स और आगे की फ़िल्म के लिए मार्क ने नॉर्टन को रिप्लेस किया। देखा जाए तो हल्क की भूमिका में मार्क ने एक अलग ही छाप छोड़ी है। हल्क की भूमिका के लिए मार्क को मिली हॉलीवुड के सुपरस्टार आर डी जे से प्रोत्साहना। साल 2012 में जब द एवेंजर्स में ब्रूस बैनर द हल्क की भूमिका निभाने के लिए मार्क रफेलो को चुना गया, तब वह एक सुपर हीरो के रूप में किसी बड़ी बजट की फ़िल्म में अभिनय करने के लिए असहज महसूस कर रहे थे। उस समय हॉलीवुड के सुपरस्टार आर डी जे यानी रॉबर्ट डाउनी जूनियर ने उन्हें अभिनय करने के लिए प्रोत्साहित किया, क्योंकि वह मार्क के सबसे अच्छे दोस्त थे और खुद ही सुपर हीरो आयरन मैन की भूमिका निभा रहे थे। आयरन ने अपने दोस्त के लिए लिखा था कि Ruffalo let's go, let's do this. Spiderman के नाम में हाइफन का उपयोग। राइटर स्टैन ली ने स्पाइडरमैन के नाम में हाइफोन लगाया। ऐसा इसलिए किया गया क्योंकि और क्योंकि सुपरमैन और स्पाइडरमैन दोनों ही एक जैसे नाम बन जाते हैं, जो पहली बार तेज नज़र में पढ़ने पर दर्शकों के लिए संशय पैदा कर सकते हैं। जर्मनी के कुछ छोटे थिएटर्स में हुआ था एवेंजर्स राज ऑफ अल्ट्रॉन का विरोध। साल 2014 में जब film Avengers Age of Ultron दुनिया भर में रिलीज हुई, तब जर्मनी के कुछ शहरों में थिएटर्स में इसका विरोध हुआ। ऐसा इसलिए हुआ था क्योंकि डिज्नी बॉक्स ऑफिस पर टिकटों की बिक्री का तिरपन प्रतिशत मुनाफा चाहता था, जो कि पारंपरिक 47.7 प्रतिशत की तुलना में अधिक था। हालाँकि यह संख्या में बहुत बड़ा अंतर नहीं लग सक, लग सकता, लेकिन जर्मनी के कुछ छोटे थिएटर्स के लिए कमाई में एक बड़ा अंतर जरूर था, इसलिए उस समय उन्होंने इस फिल्म को स्क्रीन नहीं दिया। बोर होने से बचने के लिए सितारों ने खेला बोगल। फिल्म की शूटिंग के समय लगता है जैसे कि किसी दृश्य को दिखाने के लिए सेट व लाइटिंग में समायोजन करना और उसके बाद दूसरे दृश्य के लिए दूसरा सेट व लाइटिंग। ऐसे में एवेंजर्स के सितारों को देर तक नए शॉट के लिए इंतजार करना पड़ता था। इस दौरान कैप्टन अमेरिका स्टीव रॉजर्स की भूमिका निभाने वाले अभिनेता।